स्काई का नीला रंग क्यों होता है, ये भी स्कैटरिंग के अंदर पढ़ेंगे, और टिंडाल इफेक्ट भी स्कैटरिंग के अंदर पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो ये सारे मुख्य टॉपिक हैं, इन सबको भाई आपको जरूर नोट करना है फ्रंट पेज पे ही। ब्राइटनेस होती है, डे लाइट में आपको साफ साफ दिखता है, मून लाइट में भी हम थोड़ा बहुत काम कर लेते हैं, है ना। लेकिन जो पशु पक्षी होते हैं वो मून लाइट में काम नहीं कर सकते, वो डे लाइट सूरज के साथ उगते हैं, उठते हैं और सूरज डूबता है तो सो जाते हैं। तो सवाल ऐसा आएगा और सवाल को पकड़ना पड़ेगा कि वो Myopia का है या Hypermetropia का है। अब अगर वो मायोपिक, Myopia का है तो पूछा क्या होगा? पूछा होगा कि भाई उसके लेंस की पावर निकालो जिससे वो ठीक हो जाए। तो सन क्या फेंकता है? सन फेंकता है व्हाइट लाइट, और जब ये व्हाइट लाइट आकर के गिरती है प्रिज्म पर तो सबकी अलग अलग वेवलेंथ होने के चलते, है ना, 400, 450, 500, 550, 600, 650, 700, ये सबकी अलग अलग वेवलेंथ है ना, सब अपने अपने एंगल पर क्या करती हैं, डेविएट हो जाती हैं। Hello everyone, Udaan YouTube channel पर आप सभी प्यारे प्यारे बच्चों का स्वागत है। आज Class 10th का चैप्टर नंबर दूसरा physics का, यानी human eye and the colourful world मैं लेकर के आया हूं। तो भाई बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग स्टार्ट करते हैं। अगेन एक वन शॉट लेक्चर रहने वाला है, ठीक है ना, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको ये रिवीजन पर्पस के लिए ही काम आएगा। रिवीजन के लिए तो आएगा ही आएगा, लेकिन जो बच्चे बिल्कुल भी बेसिक्स नहीं जानते हैं उन बच्चों के लिए भी लेक्चर हेल्पफुल रहने वाला है। यानी बिल्कुल बेसिक्स से स्टार्ट करेंगे, हर एक चीज को छुएंगे और हम लोग प्रैक्टिस भी करेंगे, यानी क्वेश्चंस भी हैं जो कि एनसीईआरटी बेस्ड हैं और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हैं बोर्ड के, ठीक है ना। तो बोर्ड के लिए कंप्लीट लेक्चर रहने वाला है आपके लिए, वेरी आ, क्या बोलते हैं उसको, डिटेल में, और हर चीज को आराम से बिल्कुल एक मीडियम पेस के साथ हम लोग लेकर के चलने वाले हैं, ठीक है ना। तो human eye and the colourful world जो कि आपका नेक्स्ट चैप्टर है लाइट के बाद, इस चैप्टर को पढ़ने के लिए पहले से लाइट पढ़ा होना चाहिए, ठीक है। अगर लाइट नहीं पढ़ा हुआ है तो ह्यूमन आई डायरेक्ट पढ़ने के लिए नहीं आना भाई, ठीक है ना। लाइट के सीक्वेंस में ये चैप्टर है क्योंकि लाइट के कॉन्सेप्ट्स यहां पर यूज होने वाले हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो भाई चैप्टर जो है वो दो पार्ट्स के अंदर डिवाइडेड है, ठीक है ना। कंप्लीट चैप्टर जो है वो दो पार्ट्स के अंदर डिवाइडेड है। एक पार्ट human eye का है और दूसरा पार्ट colourful world का है। human eye के अंदर आपने क्या क्या पढ़ना है, क्या क्या जानना है, एक बार समझ लीजिए। human eye के आपने human eye के अंदर आपने इसका डायग्राम देखना है human eye का, ठीक है, और फिर पार्ट्स देखने हैं, ठीक है ना। human eye के कौन कौन से पार्ट्स जो कि है physics में काम आने वाले, वो पार्ट्स हमने सारे देखने हैं, ठीक है। फिर उसके बाद Defects देखने हैं, और Defects के अंदर भी सारे Defects, Myopia, Hypermetropia, ये दोनों मुख्य हैं। इनके अलावा Presbyopia, Cataract और Astigmatism, ये भी देखेंगे हम, ठीक है ना। इनके करेक्शन देखेंगे और फिर इनके ऊपर न्यूमेरिकल भी है, ठीक है ना। इनके ऊपर न्यूमेरिकल भी है, वो भी आपने देखना है, ठीक है ना। Defects पर न्यूमेरिकल भी आप लोगों ने करना ही करना है, हंड्रेड परसेंट करना है, ठीक है। नेक्स्ट बात आती है colourful world की। कलरफुल को तीन पार्ट्स के अंदर डिवाइड कर सकते हैं हम। एक पार्ट बात करेगा डिस्पर्जन के बारे में, एक पार्ट बात करेगा एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन के बारे में, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन के बारे में, और तीसरा पार्ट बात करेगा स्कैटरिंग के बारे में, स्कैटरिंग ऑफ लाइट, ठीक है जी। तो अब जो सिलेबस के अंदर है और जो एनसीईआरटी के अंदर है उसी चीज को हम लोग कवर कर रहे हैं। तो डिस्पर्जन के अंदर आपने पढ़ना है सबसे पहले तो प्रिज्म, और प्रिज्म के अंदर मोनोक्रोमेटिक लाइट, मोनोक्रोमेटिक लाइट। उसके बाद आपने दूसरी चीज जो पढ़नी है वो पढ़नी है व्हाइट लाइट, कि जब व्हाइट लाइट को प्रिज्म पर डालते हैं तब क्या होता है, ठीक है ना। ये दोनों आपने किसके लिए पढ़ने हैं, प्रिज्म के लिए पढ़ने हैं, ठीक है ना। प्रिज्म के लिए आपने इसको पढ़ना है। तीसरी चीज जो आपने पढ़नी है वो पढ़ना है रेनबो, रेनबो, ठीक है जी। तो ये तीनों चीजें कवर होंगी डिस्पर्जन टॉपिक के अंदर, ठीक है ना। नेक्स्ट आता है एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन। एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन के द्वारा दो बातें समझाई जाती हैं। एक बात जो समझाई जाएगी वो है ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स, और दूसरी चीज जो समझाई जाएगी वो है एडवांस सनराइज डिलेड सनसेट, एएसडीएस, ठीक है जी। नेक्स्ट चीज आती है स्कैटरिंग। स्कैटरिंग के द्वारा ब्लू कलर क्यों होता है लाइट का, स्काई का, sorry, blue colour of the sky, blue colour of sky, ये पढ़ाया जाएगा। और दूसरी चीज जो पढ़ाई जाएगी वो है टिंडाल इफेक्ट, ठीक है जी, टिंडाल इफेक्ट। और आपका चैप्टर हो जाएगा कंप्लीट, ठीक है ना। स्काई का नीला रंग क्यों होता है ये भी स्कैटरिंग के अंदर पढ़ेंगे, और टिंडाल इफेक्ट भी स्कैटरिंग के अंदर पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो ये सारे मुख्य टॉपिक हैं, इन सबको भाई आपको जरूर नोट करना है फ्रंट पेज पे ही, चैप्टर की स्टार्टिंग में ही आपने सबको नोट करना है, कुछ भी छोड़ना नहीं है आपने, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं भाई हम लोग अपनी कार्रवाई के साथ। सबसे पहले बात करते हैं human eye और उसके पार्ट्स के बारे में, ठीक है जी। जैसा डायग्राम मैं बना रहा हूं वैसे डायग्राम आपने बनाना है अपनी कॉपी के अंदर, और सारे पार्ट्स को लेबल करना है और सबका फंक्शन भी जानना है, ठीक है ना। तो जल्दी से आते हैं और सबसे पहले हम लोग डायग्राम बना लेते हैं। तो ये डायग्राम सही रहेगा, ठीक है। इसमें सबसे बाहर वाला ये जो आउटर कवर आपको दिख रहा है आंख का, है ना, बाकी तो आंख पूरी स्फेरिकल होती है, जो आउटर कवर है ये वाला है ना, थोड़ा सा बाहर उभरा हुआ है ये, इसको मैंने मार्क दिया वन, ठीक है ना, इसको मैंने मार्क दिया वन, इसको कहते हैं कॉर्निया, इसे कहते हैं कॉर्निया। काम अभी बता दूंगा सबके, पहले नाम बता दूं फिर काम भी जान लेंगे, ठीक है। उसके बाद यहां पर दो मसल होते हैं, यहां और यहां, ठीक है ना, लेकिन इनके बीच में इस जगह पर एक लिक्विड होगा, एक लिक्विड होगा, पानी जैसा दिखने वाला, पानी जैसा दिखने वाला एक लिक्विड होगा, और वो जो लिक्विड है उसका नाम है एक्वस ह्यूमर, एक्वस ह्यूमर, ठीक है। तो ये नंबर दो है, यहां पर जो लिक्विड होगा वो नंबर दो है। फिर ये जो आपको मोटे मोटे व्हाइट व्हाइट कलर के जो मैंने बना रखे हैं, ये मसल मैंने जिसको बोला है ना, मस्कुलर डायफ्राम जिसको बोला, ये है नंबर तीन। इनके बीच में ये जो होल आपको दिख रहा है ये है नंबर चार, ये है नंबर चार, ठीक है ना। ये जो होल आपको दिख रहा है इसके बीच में ये, ठीक है ना, इसे बोलेंगे नंबर चार। तो नंबर तीन जो है उसे बोलते हैं आयरिस, और नंबर चार जो है उसे बोलते हैं प्यूपिल। इसके जस्ट पीछे एक कॉन्वेक्स लेंस लगा रहता है। किसने बनाया भाई? नेचर ने बनाया, हमने नहीं बनाया, ठीक है ना। भगवान ने डाला है पहले से ही। कैसा लेंस? कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है ना। ये नंबर पांच है, ये नंबर पांच है, इसे मैं बोलूंगा क्रिस्टलाइन आई लेंस। और ये जुड़ा होता है आंख के साथ मसल्स की हेल्प से, मसल्स की हेल्प से। ये मसल दिखा रहा हूं मैं, ये मसल्स हैं। नंबर छह, ये भी नंबर छह, सिक्स्थ, इन्हें कहते हैं सिलरी मसल्स। सबसे इंपॉर्टेंट यही है भाई जानने आपके लिए, सिलरी मसल्स। उसके बाद ये जो खाली स्पेस आपको दिख रहा है, ये खाली स्पेस नहीं होता, इसके अंदर पूरा फ्लूइड भरा होता है, वो नंबर सात है। उस फ्लूइड का नाम है विट्रियस ह्यूमर, विट्रियस ह्यूमर। उसके बाद ये जो पीछे स्क्रीन बनती है जिसके ऊपर इमेज छपती है, इसे कहते हैं रेटिना। ये नंबर आठ है, ये नंबर आठ है, जिसे हम लोग कहते हैं रेटिना। और फिर ये पीछे जो आपको ये, ये जाती दिख रही है कनेक्शन पीछे की तरफ, इसे बोलते हैं नंबर नाइन, और नाइन का नाम है ऑप्टिक नर्व, ऑप्टिक नर्व। आइए सबके काम जान लें फटाफट से। देखो सबसे पहला जो ये बाहर वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट, इसे नाम दे रहा हूं कॉर्निया, है ना। तो काम क्या है इसका, काम सुन लो। कॉर्निया का काम होता है एक तो डस्ट और बैक्टीरिया से प्रोटेक्ट करना आंख को, है ना। कोई भी ऐसा पार्टिकल जो आंख के लिए ठीक नहीं है उसे बाहर ही रखना, अंदर ना आने देना, काम है कॉर्निया का। लेकिन ये इसका मेन काम नहीं है। इसका मेन काम होता है ज्यादातर लाइट को क्या कर देना, रिफ्रैक्ट कर देना। आप देख सकते हो कि जिस तरीके का लेंस है कॉन्वेक्स, उसी तरीके की इसकी भी शेप है कॉन्वेक्स। तो ये दोनों क्या करेंगे, एक दूसरे का सपोर्ट करते हैं। तो जो काम लेंस नहीं कर पाता ना, वो काम यही करके उसको देता है, आसान करके देता है उसके काम को। और आसान काम क्या करना है, रिफ्रैक्शन करना है, ठीक है। तो बाहर वाला जो ये कॉर्निया है ना, ये पहले से ही लाइट को मोड़ देगा और मोड़ते मोड़ के ही लाइट को अंदर भेजेगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इस बात को कि most of the light Most of the light is refracted. ज्यादातर लाइट कौन रिफ्रैक्ट करता है? यही वाला कॉर्निया ही रिफ्रैक्ट करता है। और दूसरा प्रोटेक्ट करता है, protects from dust, bacteria etcetera, ठीक है। दूसरा आता है एक्वस ह्यूमर, जो ये बीच का पानी है यहां पर, जो बीच में पानी भरा होता है, ठीक है ना। ये वाटर लाइक कंसिस्टेंसी होती है, पानी पानी जैसा दिखता है, ये वाटर लाइक है, पानी जैसा दिखाई देता है, ठीक है, पानी जैसा दिखाई पड़ता है। काम क्या है इसका? इसका काम है प्रेशर बैलेंस करना। लिख रहा हूं यहां पर, इसका काम है क्या करना? प्रेशर बैलेंस करना। कौन से प्रेशर की बात हो रही है? देखो आंख के अंदर का जो प्रेशर होता है वो ब्लड प्रेशर होता है, है ना, और डिफरेंट फ्लूइड्स का प्रेशर है, मोस्टली ब्लड प्रेशर है। और जो बाहर का प्रेशर होता है वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है। तो इन दो प्रेशर के बैलेंस को मेंटेन करने का काम, कभी मान लो भाई बाहर का प्रेशर कम हो गया या बीपी कम हो गया या बीपी हाई हो गया, है ना, बॉडी में से ब्लड प्रेशर जो है वो ज्यादा आ रहा है, ठीक है ना, तो कोई भी डैमेज ना हो आंख को, आंख को डैमेज ना हो, तो एक्वस ह्यूमर अपने आप को ज्यादा कम चलाता रहता है। तो एक्वस ह्यूमर पानी जैसा है, लिक्विड है, ठीक है ना, और प्रेशर बैलेंस का काम ये करता है, प्रेशर बैलेंस का काम ये करता है। तीसरा आता है आइरिस। देखो आइरिस ना बिल्कुल दरवाजे के पल्ले जैसा होता है, दिख रहा है ये तीन नंबर, और ये ऐसा समझना जैसे लिफ्ट के दरवाजे होते हैं ना, ये ऐसे बंद हो जाते हैं लिफ्ट के दरवाजे, फिर ऐसे खुल जाते हैं ना, ऐसे ऐसे खुल, ऐसे बंद हो जाते हैं, ऐसे खुल जाते हैं। तो समझ लो ये दोनों हाथ जो मेरे ना आइरिस है ये, ठीक है। जैसे ही लिफ्ट के दरवाजे बंद हो गए तो लोग आने बंद हो गए, जैसे ही खुले लोग आने चालू हो गए, बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। जैसे ये पीछे हटेंगे ना, फोटोन आने चालू हो जाएंगे अंदर, यानी लाइट अंदर आनी चालू हो जाएगी, और जैसे ये बंद हो जाएंगे तो लाइट आनी बंद हो जाएगी, ठीक है ना। तो ये क्या करता है, ये इस प्यूपिल को, ये जो छेद है यहां पर नंबर चार, ये जो होल है यहां पर, इस होल को छोटा बड़ा करता रहता है, इस होल के अपर्चर को कम या ज्यादा करता रहता है अपने हिसाब से, ठीक है जी। तो आइरिस का काम क्या है? प्यूपिल के साइज को कंट्रोल करना, controls the size of pupil. और प्यूपिल का काम क्या है? तो प्यूपिल भाई जब छोटा होता है लाइट कम एंटर होती है, प्यूपिल जब पीछे हट जाता है डायलेट हो जाता है, बोलते हैं पीछे हटने को बोलते हैं डायलेशन, और जब छोटा होता है तो बोलता है कॉन्ट्रैक्शन। तो ये कॉन्ट्रैक्शन और डायलेशन जब भी प्यूपिल की होती है तो लाइट ज्यादा या कम आती है उसके हिसाब से, डायलेशन हो जाएगी तो ज्यादा लाइट आएगी और कॉन्ट्रैक्शन हो जाएगी तो कम लाइट आएगी। जब बहुत तेज रोशनी आती है ना तो आंखों की, आंखों को डैमेज होने से बचाने के लिए ये प्यूपिल छोटा हो जाता है, आइरिस प्यूपिल को छोटा कर देता है ताकि कम लाइट अंदर एंटर करे, ठीक है ना। और जैसे ही अंधेरा होता है तो प्यूपिल जब वो डायलेट हो जाता है ताकि ज्यादा ज्यादा लाइट क्या कर सके, आंख के अंदर एंटर कर सके और हमको चीजें दिखाई पड़े आसपास, ठीक है जी। तो प्यूपिल का काम क्या है? प्यूपिल का काम है कॉन्ट्रैक्शन और डायलेशन करना, ठीक है ना, और जो लाइट एंटर कर रही है आंख में उसे रेगुलेट करना, regulates the अमाउंट ऑफ लाइट, ठीक है ना, एंटरिंग आई, ठीक है। नेक्स्ट आता है क्रिस्टलाइन आई लेंस। ये जो लेंस है बेटा, इसे क्रिस्टलाइन आई लेंस कहा जा रहा है। ये लेंस असल में फ्लेक्सिबल होता है, ये ऐसा ठोस लेंस नहीं होता जैसा हमारा चश्मे का लेंस होता ना, इस तरीके का लेंस नहीं है ये, ये ठोस नहीं है। ये कैसा है? ये पिलपिला लेंस है, मतलब ये मोटा पतला होता रहता है, अपनी फोकल लेंथ को क्या करता है? चेंज करता रहता है, पावर को चेंज करता रहता है। आपको पता है ना भाई, पावर इज इक्वल टू होता है वन बाय एफ, तो अपनी पावर को चेंज करेगा यानी कैसे करेगा? फोकल लेंथ को चेंज करके। और वो कैसे चेंज होगा? कभी कर्वेचर को मोटा कर लेगा, कभी कर्वेचर को पतला कर लेगा। तो ये कैसा लेंस है बेटा? ये फ्लेक्सिबल है, ठीक है ना। ये कैसा है? फ्लेक्सिबल है, फ्लेक्सिबल कॉन्वेक्स लेंस है ये, है ना, दिख रहा है आपको शेप में कॉन्वेक्स है। और रियल और इन्वर्टेड इमेज बनाता है, रियल एंड इन्वर्टेड इमेज बनाता है। कहां पे? रेटिना पर। ये पीछे रेटिना स्क्रीन होती है ना, ये आठ नंबर, इस पर जाकर के क्या बनता है? इमेज जाके छपती है, है ना, इमेज जाके इसके ऊपर छपती है। तो हमको जो कुछ भी दिख रहा है ये सब हमारी आंख की रेटिना पर छप रहा है, हमारी आंख की रेटिना पर छप रहा है, इसलिए हम लोग देख पा रहे हैं, ठीक है जी। आप सोचोगे कि सर रियल और इन्वर्टेड इमेज बना रहा है, इन्वर्ट का मतलब तो उल्टी होता है, तो ये क्या सारी दुनिया उल्टी दिखती है क्या हमको? आंसर है हाँ, ये सारी दुनिया हमारी रेटिना पर उल्टी छपती है, लेकिन ब्रेन उसको अपने आप सीधा करके दिखाता है आपको, ठीक है ना। ब्रेन उसको अपने आप क्या करता है? सीधा करता है, क्योंकि उल्टा तो होगा तो चक्कर आने लगेंगे, है ना, और जन्म से लेकर के मृत्यु तक चक्कर ही आते रहेंगे। <laughs> तो आप समझ रहे हो ये ठीक नहीं रहेगा। तो इसलिए जिसने भी ये बॉडी बनाई है, भगवान ने या नेचर ने, जो मर्जी मान लो, है ना, बहुत ही बुद्धिमान रहा होगा वो, ठीक है ना, कि भाई व्यक्ति का व्यक्ति की क्या हालत होगी जब उसको सारी चीजें उल्टी दिखाई पड़ रही होंगी तो, ठीक है ना। तो लेकिन उल्टी छपती है, लेकिन उसको भी रिवर्स कर देता है, सीधी होकर के दिखती है, ठीक है। तो क्रिस्टलाइन आई लेंस क्या करता है? फ्लेक्सिबल कॉन्वेक्स लेंस है, रियल और इन्वर्टेड इमेज कहां छापता है? रेटिना पर छापता है, ठीक है जी। फिर सिलरी मसल्स की बारी आती है। अब सिलरी मसल क्या है? लेंस को जकड़े हुए हैं, आप देख सकते हो, लेंस को दोनों तरफ से इन्होंने पकड़ रखा है, ठीक है। काम क्या है? काम यह है मसल्स का काम यह है कि ये ही हैं रिस्पॉन्सिबल इसकी फोकल लेंथ को चेंज करने के लिए। देखो लेंस अपने आप कुछ नहीं कर सकता, कोई भी बॉडी का पार्ट अपने आप नहीं चलता, मसल उसको चलाते हैं, है ना। तो ये अपने आप नहीं मोटा पतला हो सकता, मसल ही है जो इसको चलाते हैं। इसको हम पढ़ेंगे आगे जाके, बोलते हैं Power Of Accommodation, ठीक है ना। तो उसके अंदर हेल्प करते हैं सिलरी मसल्स, ठीक है। तो क्या क्या लिखूं यहां पर? यहां लिखता हूं भाई ये एडजस्ट करते हैं किसको? फोकल लेंथ को, ठीक है। Adjust the Focal length of lens, ठीक है जी, लेंस की फोकल लेंथ को क्या करते हैं बेटा, एडजस्ट करते हैं। नेक्स्ट आता है विट्रियस ह्यूमर, ये सात नंबर जो इस पूरे में भरा हुआ है यहां, ठीक है ना, यहां पूरा भरा रहता है ये विट्रियस ह्यूमर, लिक्विड है, ठीक है ना, लिक्विड है, ये भरा रहता है, ठीक है। काम क्या है, काम सुन लो। देखो कोई भी फ्लूइड अगर किसी कंटेनर में होता है ना, तो वो कंटेनर की दीवारों पर लगातार फोर्स लगाता रहता है, ठीक है, लगातार क्या करता रहता है, फोर्स लगाता रहता है। तो यहां पर भी विट्रियस ह्यूमर क्या कर रहा होगा, इस आई के सब तरफ वॉल्स के इनर साइड पर क्या कर रहा होगा, फोर्स लगा रहा होगा। यानी इसका काम क्या है, फोर्स लगाना, इसका काम है प्रेशर लगा करके पूरी आई की शेप को मेंटेन रखना, ठीक है ना। तो maintains spherical shape of eye, maintains spherical shape of eye, आंख की स्फेरिकल शेप को मेंटेन करने का काम किसका है, इसी का है, विट्रियस ह्यूमर का, जो अंदर भरा हुआ है इसके, ठीक है जी। नेक्स्ट आता है रेटिना, नेक्स्ट आता है रेटिना, ये रही रेटिना पीछे आठ नंबर पे रेटिना है, इसी के ऊपर जाकर के क्या छपती है, इमेज छपती है, है ना, इसी के ऊपर जाकर के क्या छपती है, रियल और इन्वर्टेड इमेज छपती है, ठीक है ना। अब रेटिना क्या चीज होती है, रेटिना होती है बेटा फोटो सेंसिटिव स्क्रीन, ठीक है जी। क्या होती है ये, फोटो सेंसिटिव स्क्रीन। इसका मतलब ये है, फोटो का मतलब होता है लाइट, सेंसिटिव का मतलब होता है सेंस करना, तो लाइट को सेंस करने वाली क्या है, स्क्रीन है। इसके पास दो प्रकार के सेल्स होते हैं, एक होते हैं रॉड सेल्स, ठीक है, सेल्स होते हैं कितने, दो प्रकार के, एक होते हैं रॉड, दूसरे होते हैं कोन। कोन सेल जो होते हैं वो रंगों को दिखाते हैं, जो कलर्स हमको दिख रहे हैं वो कोन सेल्स की वजह से दिख रहे हैं। अगर कलर ब्लाइंड है कोई व्यक्ति, यानी उसको कुछ कम कलर दिख रहे हैं या कलर ही नहीं दिख रहे, तो इसका मतलब उसके पास कोन सेल्स नहीं है, कोन सेल्स की कमी है, ठीक है ना। अगर कोन सेल्स अच्छी मात्रा में होंगे तो रंग आपको चारों तरफ बढ़िया से दिखाई पड़ेंगे। जो रंग बिरंगी दुनिया है, जो colourful world है, वो इस कोन सेल्स की वजह से ही आपको दिखाई पड़ता है, नहीं तो आप रंगों को डिटेक्ट नहीं कर पाते। रॉड सेल किस काम आते हैं? रॉड सेल काम आते हैं इंटेंसिटी सेंस करने के। इंटेंसिटी का मतलब होता है ब्राइटनेस, ठीक है। अगर आपको कोई चीज बहुत ब्राइट दिख रही है तो वो रॉड सेल की बदौलत है, और कोई चीज अगर डिम दिख रही है तो रॉड सेल कम लाइट को डिटेक्ट कर पा रहे हैं, ठीक है जी। तो जो ब्राइटनेस होती है, डे लाइट में आपको साफ साफ दिखता है, मून लाइट में भी हम थोड़ा बहुत काम कर लेते हैं, है ना। लेकिन जो पशु पक्षी होते हैं वो मून लाइट में काम नहीं कर सकते, वो डे लाइट सूरज के साथ उगते हैं, उठते हैं और सूरज डूबता तो सो जाते हैं, क्योंकि उनको दिखना बंद हो जाता है, एकदम अंधेरा हो जाता है उनके लिए।
लेकिन हम लोग काम कर लेते हैं क्योंकि हमारे पास क्या है, रॉड सेल बहुत ज्यादा है। उन पशु पक्षियों के पास रॉड सेल कम है, तो इसलिए रात में वो काम नहीं कर पाते, ठीक है ना। इंटेंसिटी सेंस करने वाले सेल्स का नाम है रॉड सेल्स। नेक्स्ट चीज आती है ऑप्टिक नर्व, ठीक है। ऑप्टिक नर्व का काम क्या है? ऑप्टिक नर्व का काम है जो भी सिग्नल कैच हुआ है उस सिग्नल को लेकर के ब्रेन तक जाना, ठीक है ना। ब्रेन तक लेकर के जाने का काम किसका है? ऑप्टिक नर्व का, ठीक है। तो जो ऑप्टिकल सिग्नल्स, जो ऑप्टिकल सिग्नल्स कन्वर्ट हुए हैं इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस में, उन्हें ब्रेन तक ले जाने का काम है। Optical signals converted converted into electrical impulses and sent to brain, and sent to brain. कौन कर रहा है? ऑप्टिक नर्व कर रही है, ठीक है, ऑप्टिक नर्व कर रही है। तो ये सारी चीजें भाई आप अपने पास नोट्स के अंदर लिख लीजिएगा, ठीक है। human eye और उसके पार्ट्स के अंदर कौन कौन से इंपॉर्टेंट पार्ट है वो भी सुन लो, ठीक है। देखो आयरिस प्यूपिल इंपॉर्टेंट है, सिलरी मसल बहुत इंपॉर्टेंट है, रेटिना इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। इसके अलावा कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं, कॉर्निया भी देख लेना एक बार, ठीक है ना, बाकी सब ऐसे ही है, ठीक है जी। आगे चलते हैं, नेक्स्ट टॉपिक जो आता है वो आता है Power Of Accommodation, ठीक है। देखो Power Of Accommodation क्या कहता है? अकोमोडेशन का मतलब सबसे पहले होता है बेटा समझो एडजस्टमेंट। अब आप सवाल पूछोगे सर किसकी एडजस्टमेंट हो रही है और कौन कर रहा है, तो एडजस्टमेंट होती है भाई यहां पर फोकल लेंथ की। जो ये आंख के अंदर का लेंस है ना, वो लेंस आपको पता है पिलपिला है, क्रिस्टलाइन आई लेंस कैसा है? फ्लेक्सिबल है, वो ठोस नहीं है, कैसा है? फ्लेक्सिबल है। फ्लेक्सिबल है तो भाई उसकी फोकल लेंथ क्या होती रहती है? चेंज होती रहती है। फोकल लेंथ चेंज होने लायक है, ठीक है ना। लेकिन वो चेंज कैसे होगी और उसको चेंज करेगा कौन? तो भाई चेंज करते हैं मसल्स, ठीक है, चेंज करते हैं मसल्स। क्या नाम था मसल्स का? सिलरी मसल्स, याद है ना। तो कौन करता है एडजस्टमेंट? सिलरी मसल्स करते हैं। तो सिलरी मसल्स कभी एक्सपैंड होते हैं, कभी कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, ये बात आपको पता है ना। कभी सिलरी मसल क्या करते हैं? एक्सपैंड हो जाते हैं, कभी कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं, यानी कभी रिलैक्स करेंगे और कभी जकड़ लेंगे, टेंशन में आ जाएंगे, कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है ना। तो आपको ये बात समझनी पड़ेगी कि वो कब कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और कब एक्सपैंड करते हैं और उस केस में लेंस की क्या हालत होती है, ठीक है। आइए समझते हैं। देखो मैंने यहां पर दो केस ले रखे हैं। एक है कि भाई आप दूर का देखना चाहते हो, ठीक है ना, डिस्टेंट देखना चाहते हो आप। डिस्टेंट का मतलब होता है फार, दूर का देखना चाहते हो, है ना। और एक बार मैं यहां पर लिखता हूं Near का देखना चाहते हो, ठीक है। Near को क्या बोलते हैं? लीस्ट डिस्टेंस बोलते हैं इसको, इसे बोलते हैं Near, ठीक है। अब मान लो आप दूर का देखना चाहते हो अगर, तो भाई लाइट कैसे आएगी आपको पता ही है। अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पर होता है तो लाइट कैसे आती है भाई, पैरेलल आती है, है ना, पैरेलल आती है, ठीक है। तो जब ये, ये लाइट पैरेलल आ रही होती है ना, तो इसको मोड़ना इतनी बड़ी बात नहीं है लेंस के लिए। तो ऐसी स्थिति में जो सिलरी मसल्स होते हैं वो रिलैक्स रहते हैं, वो कॉन्ट्रैक्ट ही रहते हैं, वो रिलैक्स रहते हैं। क्यों रिलैक्स रहते हैं, बात को समझना। देखो जो सीधी लाइट आ रही है, जो पैरेलल लाइट आ रही है, उसे मोड़ना आसान है एज कंपेयर टू जब आप पास में कोई चीज रख करके देखते हो ना। मान लो आप कोई चीज पास में रख करके पढ़ रहे हो, तो वहां से जो लाइट आ रही है वो ऐसी आ रही है, इसे बोलते हैं डाइवर्जिंग लाइट। तो आपके हिसाब से किसको मोड़ना ज्यादा आसान है? जो सीधी लाइट आ रही है वो तो आराम से मुड़ जाएगी, लेकिन जो पहले से फैली हुई आ रही है उसको मोड़ना तो मुश्किल है ना भाई। तो उसको मोड़ना मुश्किल है, इसीलिए मसल्स को यहां पर क्या रहना पड़ता है, कॉन्ट्रैक्टेड रहना पड़ता है। यहां मसल कैसे रहते हैं, टेंशन में रहते हैं। सिलरी मसल्स, सीएम का मतलब सिलरी मसल कैसे रहते हैं, कॉन्ट्रैक्शन में रहते हैं, ठीक है ना। और तब जाकर के लेंस क्या कर पाता है, रेटिना पर इमेज को बना पाता है। क्या इतनी बात समझ में आती है? तो अब होगा पता है क्या होगा, ये कि भाई सीधी लाइट को कन्वर्ज करने में पावर ज्यादा नहीं लगेगी, तो पावर यहां पर क्या चाहिए होती है, कम चाहिए होती है। तो लेंस कैसा रहता है, लेंस रहता है पतला, है ना। आपको पता है ये बात, जिस लेंस की पावर कम होती है वो पतला होता है, जिस लेंस की पावर ज्यादा होती है वो मोटा होता है। यहां पर कॉन्ट्रैक्शन के कारण से लेंस को मोटा होना पड़ता है, पावर ज्यादा और लेंस होगा मोटा, समझ गए ना। तो किस केस में पतला होता है लेंस, जब दूर का देखना हो। दूर का देखना हो कोई समस्या नहीं है, पास का देखना हो तो तब समस्या आती है, मसल्स को टेंशन में तब रहना पड़ता है, ठीक है ना। आप बहुत ज्यादा देर तक पढ़ नहीं सकते, लेकिन बहुत ज्यादा देर तक दूर जरूर देख सकते हो। बहुत ज्यादा देर तक पास नहीं देख पाते, लेकिन बहुत ज्यादा देर तक दूर जरूर देख सकते हो, ठीक है ना। क्योंकि जब तक पास देखते रहोगे मसल्स कॉन्ट्रैक्टेड रहेंगे, ठीक है ना। फोन चला रहे हो, किताब पढ़ रहे हो, कुछ भी चल रहा है, पास में रख करके आप कुछ भी देख रहे हो तो ज्यादा देर तक नहीं देख पाओगे, थोड़ी देर में ऐसे होगा, <laughs> ठीक है। तो वो इसलिए हो रहा है क्योंकि मसल्स लगातार क्या है, कॉन्ट्रैक्शन में है, ठीक है। और लेंस कैसा है, मोटा है, पावर ज्यादा है, ठीक है। एक बात और, दूर से दूर एक हेल्दी आंख इंफिनिटी तक देख सकती है और पास से पास एक हेल्दी आंख 25 सेंटीमीटर तक देख सकती है, ठीक है। मतलब कम से कम डिस्टेंस जो है वो 25 सेंटीमीटर है। आप ऑब्जेक्ट को आंख से 25 सेंटीमीटर पर रखो, इसे बोलते हैं least distance of distinct vision. क्या बोलते हैं इसको? इसे बोलते हैं least distance, LD, least distance of distinct vision. साफ साफ देखने का सबसे छोटा distance. Distinct vision का मतलब होता है साफ साफ देखना, ठीक है। लीस्ट डिस्टेंस का मतलब छोटा रास्ता, छोटा डिस्टेंस, छोटा डिस्टेंस साफ साफ देखने का, वो कितना है? 25 सेंटीमीटर है। और फार से फार कितना है, यानी फार पॉइंट बोलते हैं जिसको, फार पॉइंट कितना है जी? फार पॉइंट है इंफिनिटी, फार पॉइंट है इनफाइनाइट, ठीक है ना, दूर से दूर इंफिनिटी तक देख सकती है, ठीक है। Power Of Accommodation की एक बार डेफिनेशन को हम लोग गो थ्रू कर लेते हैं फटाफट से, समझा मैंने दिया है, अब एक बार पढ़ लेते हैं क्या लिखा हुआ है। The ability of eye lens to adjust its focal length by ciliary muscles, यहां से लिखता हूं by contraction and expansion of ciliary muscles as the distances, as the object distances, as the object distances is called power of accommodation. Hindi समझाता हूं इसकी क्या है। इसकी हिंदी है बेटा कि कभी तो ऑब्जेक्ट बहुत दूर होगा, उसको भी आपने रेटिना पर फोकस करवाना है। कभी ऑब्जेक्ट बिल्कुल पास होगा, उसको भी आप चाहते हो मुझे साफ साफ दिखे, रेटिना पर फोकस करवाना है। तो, तो लेंस की हालत तो खराब ही रहेगी ना, लेंस तो बेचारा कभी मोटा होता रहेगा, कभी पतला होता रहेगा, सही बात है कि नहीं? कभी दूर का देखना चाहते हो, कभी पास का देखना चाहते हो। पास का देखने के लिए लेंस ने मोटा होना है, दूर का देखने के लिए लेंस को पतला होना है। यानी फोकल लेंथ क्या करनी है? चेंज करनी है। किसके हिसाब से? ऑब्जेक्ट के हिसाब से। ऑब्जेक्ट दूर है, फोकल लेंथ ज्यादा, पावर कम, है ना। और अगर ऑब्जेक्ट पास है तो फोकल लेंथ कम, पावर ज्यादा, ठीक है ना। तो फोकल लेंथ जो है वो क्या होती रहेगी? एडजस्ट होती रहेगी, है ना। और कौन करता रहेगा इसको? कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपेंशन सिलरी मसल्स के, ठीक है ना। इसीलिए इसे कहते हैं Power Of Accommodation, ठीक है ना। तो पावर का मतलब यह है कि जो आंख की जो अंदर की लेंस की पावर है वो क्या हो सकती है? एडजस्ट हो सकती है, यानी फोकल लेंथ जो है वो एडजस्ट हो सकती है, ठीक है। एक सवाल आता है हमारे सामने, इसको करते हैं भाई। पूछता है कि कौन सी स्टेटमेंट इनमें से ट्रू है। तो ये क्वेश्चन करने के लिए आपको human eye की नॉलेज तो चाहिए नहीं, लाइट चैप्टर की नॉलेज जरूर चाहिए। लेकिन आपको देखो कॉन्वेक्स लेंस की पावर बोल रहा है प्लस फोर डायप्टर है और फोकल लेंथ बोल रहा है माइनस है। ऐसा कभी हो सकता है क्या? फॉर्मूला है P is equal to one by F. अगर ये पॉजिटिव होगा तो ये भी पॉजिटिव होगा, ये नेगेटिव होगा तो ये भी नेगेटिव होगा। ऐसा कैसे हो सकता है कि एक पॉजिटिव होगा नेगेटिव हो? नहीं हो सकता, ठीक है ना। पावर प्लस में फोकल लेंथ माइनस में नहीं हो सकता, पावर माइनस में फोकल लेंथ प्लस में ये भी नहीं हो सकता। क्या कॉन्केव लेंस की पावर प्लस में होती है? क्या उसकी फोकल लेंथ प्लस में होती है? कॉन्केव लेंस याद है कैसा है? ऐसा होता है। इसकी फोकल लेंथ कहां होती है? पीछे होती है। लाइट ऐसे आएगी, ऐसे जाएगी, इस फोकस को यूज करती हुई। तो नेगेटिव वाला फोकस ही यहां पर क्या करेगा? काम करेगा, है ना। माइनस वाला फोकस यहां पर क्या करेगा? काम करेगा। तो फोकल लेंथ प्लस में नहीं हो सकती भाई इसकी, ठीक है ना। तो आंसर क्या है? आंसर डी है। कॉन्केव लेंस की पावर माइनस में, फोकल लेंथ भी माइनस में होती है, और कैलकुलेशन भी इसकी ठीक ठाक बैठ रही है, है ना। वन बाय एफ के हिसाब से लगा के देखें तो आंसर फोर ही आएगा माइनस में।
ठीक है, नेक्स्ट हम लोग चलते बात करते हैं Defects के बारे में। ठीक है, तो Defects में सबसे पहले डिफेक्ट आता है Myopia. What is Myopia? देखो Myopia होता है जो मुझको भी है, अगर मैं चश्मा हटा दूं तो मुझे दूर का दिखना धुंधला हो जाता है, पास का ठीक दिखता है लेकिन दूर का धुंधला दिखता है, तो इसको Near Sightedness भी कहते हैं। ठीक है ना, Near Sightedness भी कहते हैं, यानी पास का ठीक दिखता है, Near Sightedness, पास का ठीक दिखना। Myopia का मतलब यही है, पास का ठीक दिखना, दूर का धुंधलापन। पढ़ लेते हैं। It is a kind of defect in the human eye due to which a person can see near objects. पास का देख सकता है लेकिन नहीं देख सकता दूर का, can not see distant objects. ठीक है ना, पास का देख लेता है लेकिन दूर का नहीं देख पाता। Image forms before the retina, retina से पहली इमेज बन जाती है। क्यों बन जाती है समझाता हूं। देखो इसका सबसे पहला कॉज क्या है, यानी Myopia होता क्यों है? Myopia होता इस कारण से है कि जो आंख का लेंस है ना वो ज्यादा कर्व हो जाता है, उसका कर्वेचर बढ़ जाता है। मतलब पहले मान लो अगर ऐसा था तो अब ऐसा हो जाएगा, गोल हो जाएगा, ज्यादा ज्यादा कर्व हो जाएगा। अब ज्यादा कर्व हो जाएगा तो मोटा हो जाएगा, यानी पावर बढ़ जाएगी। यही हो रहा है, यही हो रहा है। एक्सेसिव कर्वेचर का मतलब है कि पावर का क्या हो जाना, बढ़ जाना, यानी लेंस का अननेसेसरी क्या हो जाना, मोटा हो जाना। अब लेंस मोटा हो गया तो फोकल लेंथ क्या हो जाएगी बेटा, कम हो जाएगी। पावर बढ़ती है तो फोकल लेंथ कम हो जाती है, है ना। तो पहले क्या था, जब हेल्दी आई थी, समझना जरा, हेल्दी जब आई थी दूर की चीजें देखते थे, लाइट आती थी, लेंस ठीक ठाक था, बढ़िया था, इमेज रेटिना पर बना दिया करता था, ठीक है ना। लेकिन अब क्या हुआ है, अब यह हुआ है कि पावर बढ़ गई है और फोकल लेंथ कम हो गई है। पहले यहां से लेकर यहां तक फोकल लेंथ थी, इधर से लेकर के इधर तक फोकल लेंथ थी पहले, लेकिन अब कम हो गई है, अब कम हो गई है। तो पहले फोकल लेंथ यहां तक थी, अब कम होकर के मान लो यहां तक आ गई है, इधर फोकस आ गया अब, ठीक है। तो क्या होगा, जो लाइट पीछे से पैरेलल आ रही है ना, जो लाइट ऑब्जेक्ट से पैरेलल आ रही है ना, वो पास ही में फोकस कर जाएंगी, समझ गए, वो पहले ही फोकस कर जाएगी, यानी इमेज रेटिना तक पहुंचेगी नहीं, इमेज रेटिना से पहले ही बन जाएगी। तो रेटिना तक क्या पहुंचेगा, रेटिना तक ये पहुंचेगा, फैली हुई लाइट पहुंचेगी ये, ठीक है ना। तो ये कोई शार्प इमेज बना पाएगी रेटिना पर? नहीं, ये शार्प इमेज नहीं बना पाएगी। तो क्या बोला था, रेटिना से बिफोर ही बन जाएगी। देखो लिखा हुआ ना, image is formed before the retina, retina से पहली क्या होती है, इमेज बन जाती है। और दूसरा कॉज भी आपको याद करना यह है इलोंगेशन ऑफ आईबॉल, यानी आंख की गोलियां मोटी मोटी हो जाना। इलोंगेट का मतलब होता है खिंच जाना। आपने देखा होगा ऐसे आपके आसपास लोग जिनकी आंख के जो गोलियां ना वो बाहर को निकलने को होती हैं, है ना, मोटी मोटी सी होंगी, जन्म से ही ऐसी होती हैं, बाहर को निकलने को होंगी, तो उनको भी पक्का चश्मे चढ़े होते हैं। Myopia की दिक्कत उनमें भी देखी गई है। इलोंगेट करने का मतलब होता है खिंचना, तो खिंच जाना या बड़ी हो जाना, इसी को बोलते हैं इलोंगेशन ऑफ आईबॉल। ठीक है, आगे चलते हैं। ये था Myopia. अब बारी आती है इसकी करेक्शन की। तो भाई देखो, दिक्कत तो आ गई है, डिफेक्ट तो आ गया है कि रेटिना तक इमेज पहुंचती नहीं, रेटिना से पहले ही आ जाती है इमेज, है ना, रेटिना से पहले यहां कहीं बीच में इमेज बन जाती है। तो ये समस्या है, इस समस्या का करना पड़ेगा समाधान। तो समाधान कैसे होगा, मुझे एक बात बताओ, ये जो अंदर वाला लेंस है ये मोटा हो गया कि नहीं? हाँ सर मोटा हो गया है। तो इसकी पावर बढ़ गई है कि नहीं? हाँ सर बढ़ गई है। बढ़ गई है तो इसकी पावर को क्या करना पड़ेगा? कम करना पड़ेगा। और कम करने के लिए क्या इसके फेवर में लेंस लगाना पड़ेगा या अपोज में लेंस लगाना पड़ेगा? आप बताओ, आप बताओ, अगर मैं इसी के शेप का यानी इसी के टाइप का एक और लेंस आगे लगा दूं तो ये दोनों मिलकर के क्या करेंगे? रौला पाएंगे दोनों मिलकर के, ये है ना, इसका पहले से पावर बढ़ी हुई है, ये और पावर बढ़ा देगा इसकी, समझ रहे हो? तो ऐसा लेंस नहीं चाहिए इसको, इसको चाहिए अपोजिट नेचर का लेंस, क्योंकि इसकी पावर अननेसेसरी बढ़ गई है, जरूरत से ज्यादा बढ़ गई है, चाहिए नहीं थी इतनी पावर, चाहिए नहीं थी, लेकिन जरूरत से ज्यादा बढ़ गई है। तो क्या करेंगे हम, इसके अपोजिट नेचर का लेंस लेके आएंगे जो इसकी पावर को क्या करेगा, घटाएगा। यानी लाइट जब पैरेलल आएगी, समझना जरा, लाइट जब इस पर पैरेलल आएगी किसी ऑब्जेक्ट से, कोई दूर का ऑब्जेक्ट है जहां से लाइट पैरेलल आ रही है, ये लेंस क्या करेगा, इसको ना, इसको ना हल्का सा डाइवर्ज करके देगा, ऐसे, समझ गए? लाइट को हल्की सी क्या देगा, डाइवर्ज करके देगा, ठीक है ना। अगर मैं इसको पीछे एक्सटेंड करूं तो इमेज यहां बनाएगा, बात समझ रहे हो, ऑब्जेक्ट की इमेज को यहां बनाएगा। अब इस इमेज से जो रेज है वो निकल के लेंस अंदर वाली आंख का जो है ना वो कहां बनाएगा, रेटिना पर बनाएगा। यानी बात को समझ रहे हो, हुआ ये कि इसकी पावर पहले से बढ़ी हुई थी, इसकी पावर पहले से ज्यादा थी, तो हमने इसकी मुश्किलें बढ़ा दी। हम पहले इसको सीधी लाइट दे देते तो ये हमारी मुश्किलें बढ़ा रहा था, हमने इसको लाइट ही ऐसे दे दी कि ले बेटा तू फैली हुई ले, अब इसको करके दिखा। सीधी को तू कर ही देता था, सीधी को तो तू यहीं पे बना देता बीच में, तू फैली हुई लाइट पकड़, अब करके दिखा बेटा, अब मोड़ के दिखा। तो कह रहा हाँ हाँ अभी मोड़ के दिखाता हूं, ताकत बहुत है मेरे में, अच्छा ताकत बहुत है, ले मोड़ के दिखा। दी इसको फैली लाइट, मोड़ी इसने और मोड़ के कहां बनाई, रेटिना पर बनाई, है ना। इसको पता भी नहीं चला, हमने इसको बुद्धू बना दिया, हमने इसको बना दिया बुद्धू, हमने इसको बना दिया बेवकूफ। हमने बाहर क्या लगा दिया, हमने बाहर लगा दिया कॉन्केव लेंस, जो इसको लाइट ही ऐसी फेंक के देता है, जिसको लाइट ही ऐसी फेंक के देता है जो फैली हुई होती है। जो मेरा चश्मा लगा हुआ है कॉन्केव लेंस ही है, है ना, ये कॉन्केव ही है बाय नेचर। लाइट जो आ रही है उसको फैल के दे रहा है, फैला के दे रहा है मेरी आंख के अंदर के लेंस को, फिर आंख के अंदर का लेंस जो है वो उसको रेटिना पर बना रहा है, तो मुझे साफ साफ दिखाई पड़ रहा है। ठीक है जी, ऐसा होता है।
नेक्स्ट आता है Hypermetropia. Hypermetropia बिल्कुल उल्टा है Myopia से। भाई Myopia में क्या हो रहा था कि दूर का साफ नहीं दिखता था, पास का साफ दिखता था। यहां पर पास का साफ नहीं दिखता, दूर का साफ दिखता है। दूर का साफ दिखता तो बोलेंगे भाई फार साइटेडनेस, है ना, दूर का साफ साफ दिखना, फार मतलब दूर का साफ साफ दिखना, साइटेडनेस का मतलब दूर का दिखाई पड़ रहा है, ठीक है ना। और प्रॉब्लम का टेक्निकल नेम क्या है, Hypermetropia है, ठीक है। अब इसमें होता क्या है, वही बात, दूर का साफ, पास का धुंधला। अब पास का धुंधला कैसे और क्यों? जो जो वहां पर हो रहा था ना उसका उल्टा यहां पर हो रहा है। वहां पर क्या हो गया था, पावर बढ़ गई थी, यहां घट गई है। देखो decrease in the power of eye lens, बुढ़ापा आ गया है ना। यह दिक्कत बच्चों में तो बहुत कम देखने में आती है, यह दिक्कत देखने में आती है 45 प्लस एज के आसपास, 40-45 की जब एज हो जाएगी, उसके उससे क्रॉस कर जाएगी, तब जाकर के दिक्कत देखने में आती है कि पावर क्या हो गई है भाई, आंख के लेंस की पावर घट गई है, है ना। और फोकल लेंथ क्या हो गई है, बढ़ गई है। अब फोकल लेंथ बढ़ जाएगी, आप सोचो अगर फोकल लेंथ बढ़ जाएगी तो पहले रेटिना पर बनती थी, ये देखो हेल्दी आई, पास में ऑब्जेक्ट है, लाइट की रेज निकली और लेंस ने क्या कर दिया, रेटिना पर इमेज को बना दिया। ये ऑब्जेक्ट है, ये इमेज है, है ना। लेकिन लेकिन अगर इस लेंस की पावर कम हो जाएगी और फोकल लेंथ बढ़ जाएगी तो क्या होगा, तो भाई होगा ये, होगा ये कि अब ये यहां पर फोकस कर नहीं पाएगा। देखो पहले यहां से लेकर के यहां तक फोकस था, ये फोकल लेंथ थी, है ना, लेकिन फोकल लेंथ क्या हो गई है, बढ़ गई है। फोकल लेंथ बढ़ गई है तो अब रेटिना पर फोकस कर ही नहीं पाता, रेटिना से कहीं पीछे फोकस करता है, समझ गए ना, क्योंकि फोकल लेंथ क्या हो गई है भाई, इंक्रीज कर गई है, ठीक है। तो रेटिना पर फोकस कर नहीं पाएगा, रेटिना से कहीं पीछे फोकस करेगा। मैं दिखा देता हूं आपको भाई, ये देखो ये ऑब्जेक्ट है आपका, इस ऑब्जेक्ट से निकली रेज, इस ऑब्जेक्ट से निकली रेज, ठीक है, और फोकल लेंथ यहां तक जो थी वो अब यहां तक नहीं है, अब वो यहां कहीं यहां है, पीछे है कहीं वो, है ना। अब फोकस क्या हो गया, पीछे शिफ्ट हो गया कहीं। तो होगा ये कि भाई ये कहीं यहां पीछे फोकस होगा, समझे बात को। तो इस बार रेटिना पर नहीं बनेगी, रेटिना से कहीं पीछे बनेगी, ठीक है ना। तो ये आपका ऑब्जेक्ट है और इमेज कहां बन रही है भाई, इमेज बन रही है कहीं रेटिना के पीछे, जो कि बन ही नहीं पाएगी, सीधी बात है। रेटिना यहां तक लाइट को पकड़ेगी और ब्लॉक हो गई लाइट फिर तो, है ना, तो धुंधला ही दिखाई पड़ता है, ठीक है जी। तो लेंस की पावर बेसिकली क्या हो गई है बेटा, कम हो गई है। एक तो ये है, और दूसरा शॉर्टनिंग ऑफ आईबॉल, यानी वहां पर क्या था, आंख की गोलियां मोटी मोटी हो गई थी, यहां आंख की गोलियां छोटी छोटी हो गई है, शॉर्टनिंग हो गई है, ठीक है। आई बॉल की क्या हो गई है, शॉर्टनिंग हो गई है, छोटी छोटी आई बॉल हो गई है, ठीक है जी। तो इससे भी क्या आता है, Hypermetropia आ सकता है, ठीक है। अब भाई दिक्कत आ गई है तो ठीक करने की जरूरत है उसको, है ना। तो आप बताओ इसकी पावर जो है वो घट गई है ना और फोकल लेंथ बढ़ गई है ना, तो हमें इसके सपोर्ट में लेंस लगाना चाहिए ना। और पहले से ये कैसा है, कॉन्वेक्स है, तो हम क्या करेंगे, हम इसके सामने एक और कॉन्वेक्स लेंस को ही लगा के छोड़ देंगे, एक कॉन्वेक्स लेंस ही और इसके सामने लगा देंगे, ठीक है। अब होगा ये कि भाई ये ऑब्जेक्ट है आपका, इसमें से दो रेज निकलती हैं, है ना, ऐसे और ऐसे दो रेज निकलती हैं। तो ये लेंस पता क्या करेगा, मैं बताता हूं। ये लेंस सिर्फ इतना सा काम करेगा कि इस लाइट को ना सीधा नहीं जाने देगा, सीधा नहीं जाने देगा। क्या करेगा, हल्की सी मोड़ देगा, हल्की सी, हल्की सी, हल्की सी मोड़ देगा। यानी अगर मैं इसको पीछे एक्सटेंड करूं ना, तो बेसिकली क्या कर रहा है ये लेंस पता है, ये बाहर वाला जो कॉन्वेक्स लेंस है ये क्या कर रहा है पता है, इस ऑब्जेक्ट की इमेज यहां बना रहा है, इस ऑब्जेक्ट की इमेज यहां बना रहा है, और यहां से वो इमेज फिर ऐसा लग रहा है कि रेज दे रही है इसको, ये वाली रेज ऐसे दे रही है, ये वाली रेज ऐसे दे रही है, ठीक है ना, और ये लेंस पर गिर रही है, और फिर ये कन्वर्ज कहां कर देगी भाई, रेटिना पर कर देगी। देखो सम, समस्या समझो क्या है। समस्या यह है कि इसको इतनी फैली रेज मिलती थी पहले, जब ये लेंस नहीं था, इसको ज्यादा फैली हुई रेज मिलती थी, तो आंख के अंदर वाले लेंस की बस की नहीं थी कि उसको कहां कन्वर्ज कर दे, रेटिना पर कन्वर्ज कर दे। लेकिन जब हमने इसके सपोर्ट में लेंस लगाया तो इस लेंस ने क्या किया, थोड़ी सी सहायता कर दी, पहले से ही थोड़ा सा इसको मोड़ के दिया, लाइट को पहले ही थोड़ा क्या दिया, मोड़ के दिया, और मोड़ के जब ये लेंस में गई तो लेंस ने इसको फर्दर फिर बाकी का मोड़ दिया, और एंड में इमेज कहां बना दी, इमेज बना दी रेटिना पर। ये सिस्टम हुआ है, ठीक है जी। सिस्टम आया समझ में क्या है? तो यहां पर कॉन्केव लेंस काम कर रहा था और यहां पर कॉन्वेक्स लेंस काम कर रहा है। डायग्राम इंपॉर्टेंट है, आपको याद होने चाहिए। नेक्स्ट चलते हैं, हम लोग बात करते हैं प्रेस बायोपिया या Old Age Hypermetropia के बारे में। ये जो प्रेस बायोपिया है इसमें दोनों दिक्कतें आ जाती हैं, Myopia की भी दिक्कत और Hypermetropia की भी दिक्कत। क्यों आती है? बुढ़ापा कारण है, Old Age कारण है। Old Age से क्या होता है, मसल्स की फ्लेक्सिबिलिटी कम हो जाती है। देखो कॉजेज लिखे हुए हैं, decrease in the flexibility of eye lens, gradual weakening of ciliary muscles, ठीक है ना। ये किस वजह से आया? Old Age की वजह से आया, ठीक है ना। Due to ageing, it happens due to the following reasons. कौन कौन से? फ्लेक्सिबिलिटी कम होना और सिलरी मसल्स का क्या हो जाना, वीक हो जाना। तो भाई व्यक्ति हो गया है पैंसठ साल से अब सत्तर साल का, तो उसको दोनों ही नजरें क्या हो जाएंगी, कमजोर हो जाएगी, उसको दूर का भी नहीं दिखेगा और पास का भी साफ साफ नहीं दिखेगा। तो भाई क्या कैसे ठीक होगी वो दिक्कत? वो दिक्कत ठीक होगी बायफोकल लेंस से। इसके लिए कोई डायग्राम नहीं है एनसीईआरटी के अंदर, तो कोई इंपॉर्टेंट भी नहीं है आपके लिए। बायफोकल लेंस कैसा दिखता है मैं आपको दिखा देता हूं। भाई अगर ये चश्मा है मान लो, ठीक है ना, तो आधा आधा ऐसा होगा, ऐसा होगा, ठीक है ना। मतलब ऊपर वाली जो साइड होगी, ये ये जो ऊपर वाली साइड होगी ये होगी कॉन्केव, दूर का देखने के लिए, है ना। और जो नीचे वाली होगी ये होगी कॉन्वेक्स, पास का देखने के लिए, है ना। ये Hypermetropia ठीक कर देगी और ये Myopia ठीक कर देगी, ठीक है ना। कॉन्केव और कॉन्वेक्स कैसे दिए जाएंगे? ऐसे दिए जाएंगे, ऊपर नीचे। आ गया समझ में, ठीक है ना। ये है, ये है Presbyopia, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, बात करते हैं Astigmatism की, ठीक है। Astigmatism क्या होता है? ये Astigmatism होता है कि आपको एक साथ वर्टिकल लाइंस और हॉरिजॉन्टल लाइंस दोनों पर एक साथ फोकस नहीं बनेगा। या तो वर्टिकल लाइंस ही एक बार में देख पाओगे या हॉरिजॉन्टल लाइंस ही एक बार में देख पाओगे, एक साथ दोनों के ऊपर फोकस नहीं बनता। अगर फोकस बनाने की कोशिश करेंगे ना तो पुतली हिल जाएगी आंख की, आंख की जो बॉल है वो घूम जाएगी। ये दिक्कत होती है Astigmatism के अंदर, ठीक है। It's a defect a person can not focus on both horizontal as well as vertical lines. Horizontal और वर्टिकल दोनों लाइंस पर इकट्ठे फोकस नहीं कर पाएगा व्यक्ति, ठीक है ना। Same, so the person can see objects clearly only in one plane. एक ही प्लेन में चीजें दिख पाएंगी, दोनों प्लेन्स में चीजें नहीं दिख पाएंगी उसको, ठीक है। कॉजेज क्या है इसके? कॉजेज क्या है? Astigmatism is caused by an irregularly shaped cornea या डिस्टॉर्टेड लेंस, ठीक है ना। कॉर्निया जनरली स्मूथ होता है, लेकिन अगर डिस्टॉर्टेड कॉर्निया हो गया, ऐसा कॉर्निया हो गया अगर, ठीक है ना, तो गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है ना। और ऐसी लेंस की बात करें तो, लेंस की बात करें तो मान लो ऐसा लेंस है, है ना, लेकिन अगर डिस्टॉर्टेड हो गया तो ऐसा, ऐसा लेंस हो गया तो कोई भी वजह हो सकती है, ठीक है ना, जिसके कारण से कोई दवाई का कोई साइड इफेक्ट हो सकता है, कोई एक्सीडेंटल केस, कुछ भी हो सकता है, नहीं पता। तो ये कॉर्निया अगर इरेगुलरली शेप्ड हो जाए या फिर लेंस डिस्टॉर्ट हो जाए, दोनों वजहों से क्या हो सकता है? Astigmatism हो सकता है, ठीक है ना। तो ये कैसे ठीक होता है भाई? ये ठीक होता है सिलेंड्रिकल लेंस की हेल्प से, ठीक है, याद रहेगा कैसे ठीक होता है। सिलेंड्रिकल, इसको सिलेंड्रिकल प्रॉब्लम भी कहते हैं Astigmatism को ना, सिलेंड्रिकल प्रॉब्लम भी कहते हैं, ठीक है जी। इस तरीके का चश्मा लगा होता है, ऐसा ऐसा, ठीक है ना, सिलेंड्रिकल चश्मा लगा होता है इस टाइप का, थोड़ा सा घुमा हुआ चश्मा होता है आगे से वो, ठीक है जी। तो ये Astigmatism था। नेक्स्ट चलते हैं, लास्ट डिफेक्ट बात करते हैं Cataract की। देखो Cataract का एक दूसरा नाम मोतियाबिंद भी होता है, मोतियाबिंद, ठीक है ना। जनरली बड़ी एज के अंदर देखा गया, लेकिन आजकल बच्चों में भी आ गया भाई ये, ठीक है ना। अब खान पान है या क्या है नहीं पता इसकी वजह क्या है, होता क्या है मैं इसमें समझा देता हूं कि जो आंख होती है, आंख का जो लेंस होता है बेसिकली, है ना, वो ट्रांसपेरेंट होता है, आपको ये बात पता है, है ना। कैसा होता है? ट्रांसपेरेंट होता है, लेकिन धीरे धीरे उसके ऊपर क्या होता है, प्रोटीन जमना चालू हो जाता है। इस पर प्रोटीन जमना चालू हो जाएगा, और इस पर अगर प्रोटीन जमना चालू हो गया, धीरे धीरे बढ़ता गया बढ़ता गया बढ़ता गया बढ़ता गया बढ़ता गया, तो ये ट्रांसपेरेंट से क्या बन जाएगा, ओपेक बन जाएगा, यानी ट्रांसपेरेंसी चली जाएगी, ओपेसिटी आती जाएगी और धीरे धीरे अंधापन बढ़ता जाएगा आंख की लेंस का, है ना। और धीरे धीरे आंख देखना क्या कर देगी, बंद कर देगी, यानी उस आंख से दिखना एकदम बंद हो जाएगा। पहले धुंधला दिखेगा, फिर ज्यादा धुंधला दिखेगा, फिर ज्यादा देर तक धुंधला दिखेगा, और फिर उसके बाद धीरे धीरे डार्कनेस बढ़ती जाएगी आंख के अंदर, और एक दिन आंख पूरी काली पड़ जाएगी, मतलब आंख जो है वो उससे कुछ भी दिखाई नहीं देगा। तो ट्रांसपेरेंट से क्या बनता चला गया, ओपेक बनता चला गया। किस वजह से? क्योंकि प्रोटीन जो है वो जमे जा रहा, जमे जा रहा, जमे जा रहा, उसकी लेयर जमती जा रही है, ठीक है ना। तो उसको कैसे ठीक करेंगे? ये ठीक होती है सर्जरी से। आजकल लेसिक करके भी एक टेक्नोलॉजी आ गई है, मुझे कंफर्म नहीं है, एनसीईआरटी में नहीं लिखा हुआ, आप इसको कंफर्म कर लेना गूगल पर देख करके। एनसीईआरटी ने सर्जरी लिखा हुआ है तो आपको सर्जरी लिख के आना है, ठीक है। तो सर्जरी से ठीक होती है, ओके। और मोतियाबिंद इसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं, अंग्रेजी में Cataract नाम से फेमस है ये, ठीक है जी। तो एक सवाल आपके सामने आया, इसे सॉल्व कीजिए जरा। Okay, which of the following defects can be rectified using cylindrical lens? हाँ जी, कौन सा डिफेक्ट ठीक हो जाता है सिलेंड्रिकल लेंस से? Astigmatism. बोर्ड में आया हुआ क्वेश्चन है ये, पीवाईक्यू, ठीक है जी, प्रीवियस ईयर सवाल है ये बोर्ड का। आइए न्यूमेरिकल पर चलते हैं भाई। देखो Myopia और Hypermetropia के अगर आपको न्यूमेरिकल करने हैं तो न्यूमेरिकल ऑन human eye, अगर आपको human eye के न्यूमेरिकल न्यूमेरिकल करने हैं तो वो दो केसेस में आएंगे, या तो Myopia होगा या Hypermetropia होगा। दोनों हो तो भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि फिर दोनों केस लगाने पड़ेंगे आपको, है ना। तो केस वन है Myopia. देखो अगर सवाल में ऐसा दे रखा है, बात को समझना मैं क्या बोल रहा हूं, ध्यान से सुन करके और अपने पास इनको नोट्स में लिख लेना, ठीक है, जो मैं बोल रहा हूं उसको ध्यान से सुन करके नोट्स में लिख लेना। अगर सवाल में ऐसा दिया हुआ है कि पहले इंसान को बहुत अच्छा दिखता था, बहुत दूर तक देख लेता था, लेकिन अब बेचारा 80 सेंटीमीटर भी नहीं देख पाता, डेढ़ मीटर भी नहीं देख पाता, दो मीटर भी नहीं देख पाता, है ना। ये लिखा होगा he can see up to two metre और उससे बियॉन्ड जो है वो नहीं दिखाई देता। ये सवाल भी मैं आपके आपके सामने करूंगा। अगर ऐसा सवाल दिया हुआ है कि दूर का नहीं देख पाता तो उसको कौन सी समस्या है, उसे Myopia है, ठीक है ना। लेकिन अगर ऐसा सवाल दिया हुआ है तो कि मान लो भाई एक ओल्ड एज्ड पर्सन है, उसको अखबार पढ़ना है, लेकिन वो अखबार को ढंग से नहीं पढ़ पा रहा, लेकिन 50 सेंटीमीटर पर रख के पढ़ता तो पढ़ा जाता है। अगर दूर रख के पढ़ता है ना तो सही से पढ़ा जाता है, ऐसे रख के पढ़ता है यानी 25 पर रख के पढ़ता तो नहीं पढ़ा जाता। तो उसको कौन सी दिक्कत है? पास की नजर कमजोर हो गई है, उसको दूर का ठीक दिख रहा है, ये यानी कि उसको क्या है, उसको Hypermetropia है।
समझ गए ना बात को? तो सवाल ऐसा आएगा और सवाल को पकड़ना पड़ेगा कि वो Myopia का है या Hypermetropia का है। अब अगर वो मायोपिक, Myopia का है तो पूछा क्या होगा? पूछा होगा कि भाई उसके लेंस की पावर निकालो जिससे वो ठीक हो जाए। मतलब आपको अब इंसान को ठीक करना, you are going to become doctor without MBBS, बिना एमबीबीएस के डॉक्टर बना देंगे भाई, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। लेक्चर देखते रहो बस दस मिनट और, दस मिनट और, उसके बाद तुम डॉक्टर पक्का, जॉब पक्की, ठीक है ना, नौकरी पक्की, कोई बेरोजगार नहीं छोड़ेंगे, सबको नौकरी देंगे, ठीक है। तो बात यहां पर क्या हो रही है? बात यहां पर यह हो रही है कि भाई अगर किसी को Myopia है तो उसके लेंस की पावर निकालो कि भाई कैसे ठीक हो जाएगी, चश्मे की पावर निकालनी है उसकी। आप बन गए हो चश्मे वाले, आप जाके खोल लेना इस बार चश्मे की दुकान, ठीक है ना। आपने लास्ट टाइम नहीं खोली, मैंने आपको बोला था लास्ट टाइम भी खोलने के लिए, आपने नहीं खोली, इस बार खोल लेना बेटा, है ना। अरबपति आदमी बन जाओगे चश्मे बेच बेच के, बेच बेच के, बेच बेच के, है ना। वो लेंस कार्ड वाला देखा ना भाई, चश्मे बेच बेच के अरबपति आदमी बन गया, शार्क टैंक में जाओगे तुम भी फिर, ठीक है ना। लेकिन ये निकालनी सीख जाओ, ठीक है। तो अगर Myopia है तो लेंस की पावर आपसे पूछेगा, और लेंस की पावर निकालने के लिए आपको लेंस की फोकल लेंथ पता होनी चाहिए। सर सही बात है, सेम टू सेम Hypermetropia में भी होगा कि भाई आपको लेंस की पावर निकालनी होगी, दादी को चश्मा लेना है, दादी को चश्मा लेना है तो किस पावर का चश्मा ले, तो पावर के लिए आपको क्या चाहिए होगी? फोकल लेंथ चाहिए होगी। तो पावर भी नहीं है, फोकल लेंथ भी नहीं है, कहां जाएंगे लेने के लिए? तो भाई फोकल लेंथ निकालनी हो तो यू और वी पता होने चाहिए, यानी यू बोले तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और वी बोले तो इमेज डिस्टेंस। यहां भी यही है, यू और वी पता होने चाहिए। अब समझो, अब यू और वी के लिए मैं एक जुगाड़ सिखा रहा हूं आपको। यू और वी के लिए क्या सिखा रहा हूं? जुगाड़। यह जुगाड़ हंड्रेड परसेंट सवालों में लगेगा और हंड्रेड परसेंट सवाल पूरे होंगे और हंड्रेड परसेंट सवाल का आंसर ठीक आएगा और मार्क्स भी मिलेंगे पूरे हंड्रेड परसेंट। समझ गए? यह जुगाड़ कभी खाली नहीं जाता, यह जुगाड़ कभी खाली नहीं जाता, यह जुगाड़ वर्ल्ड फेमस जुगाड़ हो, होने वाला है, ठीक है ना, क्योंकि तुमको यह अमीर बना देगा, अरबपति, ठीक है। तो देखो यू, यू आपने वो लेना है Myopia के लिए जो आइडियल केस होता है, और आइडियल केस यानी हेल्दी केस होता है इंफिनिटी, है ना। अगर वो दूर से दूर देखना चाहता है तो कहां तक देख लेगा यार? इंफिनिटी तक देख लेगा। तो यू क्या लेना है आपने? इंफिनिटी लेना है, ठीक है। और वी क्या लेना है? वी वो लेना है जो गिवन होगा सवाल में। जैसे 80 सेंटीमीटर तक नहीं देख पाता, 80 सेंटीमीटर से बियॉन्ड नहीं देख पाता, 80 तक देख लेता है, 80 से बियॉन्ड नहीं देख पाता, यही है ना। तो बस आपने वी क्या लेना है? 80 लेना है, समझ गए। तो वी उसको लेना है जो गिवन दिक्कत हो, जो गिवन दिक्कत हो वो वी लेना है, जो हेल्दी है वो यू लेना है। हेल्दी होता तो यू इंफिनिटी, ठीक है ना। दिक्कत है तो वी जो क्वेश्चन में गिवन है वो वैल्यू उठा के रख देनी है। यहां पर भी ऐसा ही है भाई। Hypermetropia बंदे को पहले जब हेल्दी था तो कहां तक, कहां रख लेता था? 25 तक रख के देख लेता था। तो यू क्या लोगे आप? 25 लोगे, 25 सेंटीमीटर। क्यों? हेल्दी केस है।
है ना। लेकिन दिक्कत आ गई है, अब दादाजी 25 पर अखबार रख के पढ़ नहीं पाते, 80 पर रख के पढ़ते हैं या 60 पे रख के पढ़ते हैं। तो आप वी क्या लोगे, 60 लोगे। बात समझ गए? तो वी वो लोगे जो गिवन दिक्कत है, ठीक है ना, और यू वो लोगे जो हेल्दी आपको पता है पहले से, है ना, कि दूर से दूर इंफिनिटी देख लेते हैं और पास से पास 25 सेंटीमीटर तक आराम से देख लेते हैं, ठीक है जी। तो आपने क्या करना है, दूसरा, दूसरी बात और ध्यान आपने यहां पर क्या रखनी है, एक बात और आपने यहां पर ध्यान रखनी है कि आपने माइनस का साइन नहीं भूलना। दोनों ही जगह पर यू हो वी हो, दोनों ही जगह पर आपने क्या करना है, माइनस का साइन तो लगाना ही लगाना है, ठीक है ना। माइनस का साइन तो आपने लगाना ही लगाना है, माइनस का साइन आपने नहीं छोड़ना, माइनस का साइन तो आपने लगाना ही लगाना है, हंड्रेड परसेंट लगाना है। यही जुगाड़ है, यही जुगाड़ है। अब यू आ गया, वी आ गया, एफ निकालो, पी निकल जाएगा। यू आ गया, वी आ गया, एफ निकालो, पी निकल जाएगा। आइए सवाल पर चलते हैं। सवाल पढ़ो और मुझे यह बताओ कि यह Myopia की दिक्कत है या Hypermetropia की दिक्कत है। आराम से देखो, हिंदी करो इसकी और मुझे बताओ कि यह Myopia की दिक्कत है या Hypermetropia की दिक्कत है। तो भाई सवाल में है a person can not clearly see objects at a distance more than 40 centimetre, यानी 40 तक देख लेता है, 40 से बियॉन्ड नहीं देख पाता। तो यानी दूर की नजर कमजोर है, यानी ये दिक्कत है Myopia. और Myopia के अंदर यू क्या लेते हैं और वी क्या लेते हैं भाई? तो दूर का दूर कितना ठीक से देख लेता है, इंफिनिटी ठीक से देख लेता है, है ना। और यहां पे दिक्कत क्या है, गिवन दिक्कत क्या है, 40 सेंटीमीटर। तो वी आपने क्या लेना है, 40 सेंटीमीटर, लेकिन माइनस का साइन नहीं भूलना, बोला था ना, माइनस का साइन नहीं भूलना। यू और वी दे रखा है, एफ निकालो, उससे पी निकल के आ जाएगा और आपका आंसर खत्म। आओ कैलकुलेट करें, आओ कैलकुलेट करें। One by F is equal to one by V minus one by U. ये क्यों लगाया, लेंस फॉर्मूला है भाई साहब, लेंस फॉर्मूला है। क्या हो गया, देखा नहीं क्या, लाइट में देखा तो था lens formula. One by F is equal to V की जगह पर माइनस चालीस और यू की जगह पर माइनस इंफिनिटी। ये माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया। One by F is equal to one by minus चालीस और एफ निकल के क्या आ गया, माइनस चालीस सेंटीमीटर। अब आती है पावर की बात। पावर होता है बेटा हंड्रेड बाय एफ, वो भी किसमें, सेंटीमीटर में, ये फॉर्मूला है। तो पावर इज हंड्रेड अपॉन में माइनस फोर्टी, काटो, पावर आ गई माइनस ढाई डायप्टर, ठीक है जी। माइनस पावर होती है किसकी, कॉन्केव लेंस की, और कॉन्केव लेंस डाइवर्जिंग होता है नेचर में। यहां तक आपको बात पता होनी चाहिए, ठीक है ना, यहां तक आपको बात पता होनी चाहिए, ठीक है। समझ में आया क्या किया है? एक बार यू और वी क्रैक कर लिया ना, उसके बाद कुछ नहीं है, उसके बाद तो सिंपल सी कैलकुलेशन है। वन बाय इंफिनिटी जीरो होता है, बस ये ध्यान रखना, one divide by infinity is zero, ठीक है।
ओके, एक और सवाल आया, इसको पढ़ो और बताओ दिक्कत कौन सी है, Myopia या Hypermetropia. तो भाई मैं पढ़ देता हूं आपके लिए। एक बूढ़े व्यक्ति हैं, वो न्यूज़पेपर को 80 सेंटीमीटर पर रख करके पढ़ पाते हैं। जब ठीक थे तो कहां रख लेते होंगे? जब आंख ठीक थी तो कहां रख लेते होंगे? सर ये रख लेते होंगे 25 सेंटीमीटर पर। तो यू क्या लेना है, जो हेल्दी केस है, और वी 80 सेंटीमीटर लेना है। माइनस का साइन दोनों के साथ आएगा ही आएगा, ठीक है। यू भी माइनस we भी माइनस, एफ निकाल लेंगे और उसके बाद फिर पी निकाल लेंगे, ठीक है। तो one by F is equal to one by V minus one by U. One by F V, V कितना है माइनस अस्सी, और ये माइनस है और ये है माइनस पच्चीस, माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया। One by F is equal to minus one by अस्सी प्लस वन बाय पच्चीस। एलसीएम लेंगे इसका तो चार सौ ले लेंगे, अस्सी पंजे चार सौ, पच्चीस सोलह पे चार सौ आएगा, सोलह में से पांच गए ग्यारह, प्लस का ग्यारह बटा चार सौ, है ना। तो एफ निकल के आया चार सौ बटा ग्यारह सेंटीमीटर। ये आ गई फोकल लेंथ। बारी है पावर की, पावर होती है हंड्रेड बटा एफ, किसमें, सेंटीमीटर में। फॉर्मूला आपको पहले लाइट में दिखाया हुआ है मैंने, ये हंड्रेड बटा एफ की जगह पुट करेंगे चार सौ और डिवाइड करेंगे ग्यारह से, तो ये बन जाएगा ग्यारह सौ और डिवाइड में चार सौ, दो जीरो से दो जीरो कट गए, ग्यारह बटा चार। पावर निकल के आ गई प्लस की ग्यारह बटा चार डायप्टर, प्लस की ग्यारह बटा चार डायप्टर, ठीक है जी। अगर पावर प्लस में आती है तो आपको यह समझ में आना चाहिए कि ये लेंस कौन सा, ये लेंस है कॉन्वेक्स, जो कि कन्वर्जिंग होता है नेचर में, जो कि कन्वर्जिंग होता है नेचर में, ठीक है। क्लियर है बात? हेलो हेलो हेलो, चलिए बच्चों आगे चलते हैं हम लोग और बात करते हैं अब colourful world वाले टॉपिक की, ठीक है ना। तो colourful world में सबसे पहले हमको क्या पढ़ना है, हमको पढ़ना है डिस्पर्जन। डिस्पर्जन के लिए चाहिए अपने को प्रिज्म। तो प्रिज्म की शक्ल देख लो, ऐसी है, ठीक है ना, कांच का होता है, <laughs> ठीक है, शेप ऐसी सी है, ठीक है। और हम क्या करने वाले हैं, इसकी एक साइड पर पहले मोनोक्रोमेटिक लाइट डालेंगे। मैं समझाता हूं क्या होता है ये मोनोक्रोमेटिक लाइट। देखो इसमें जो मोनो शब्द है इसका मतलब होता है वन, और क्रोमा का मतलब होता है कलर। यानी हम क्या करने वाले हैं, हम एक कलर की लाइट डालने वाले हैं। एक कलर का मतलब होता है एक वेवलेंथ की लाइट, वन कलर मतलब वन वेवलेंथ। तो हम क्या करने वाले हैं भाई साहब, हम एक वेवलेंथ की लाइट डालेंगे। कैसे? ऐसे, आओ देखो, ये एक वेवलेंथ है कोई, एक येलो कलर मैंने ले लिया मान लो, है ना। तो एक सिंगल लाइट मैं क्या कर रहा हूं, एक सिंगल रे क्या कर रहा हूं, डाल रहा हूं, और सिंगल वेवलेंथ की लाइट है, ठीक है। मल्टीपल वेवलेंथ नहीं है, वो बाद में डालेंगे, अभी सिंगल वेवलेंथ, ठीक है ना। तो ये ये सिंगल वेवलेंथ है, इस इस रे को कहेंगे हम इंसिडेंट रे। ये इस जगह पर गिरी है तो यहां पर एक नॉर्मल बनेगा ऐसा, N1 normal, ये वाला होगा एंगल आई। अब आपको ये बात पता है कि भाई लाइट जो है वो रेरर से यानी एयर से कांच में जा रही है, यानी ग्लास में जा रही है, तो डेंसर में जा रही है और रेरर से आ रही है। रेरर से डेंसर में जाएगी तो किस तरफ बेंड करेगी, it will bend towards normal, ये नॉर्मल की तरफ बेंड करेगी, ये नॉर्मल की तरफ क्या करेगी, बेंड करेगी, कर गई, नॉर्मल की तरफ बेंड कर गई। इस रे को कहेंगे हम रिफ्रैक्टेड रे, आर आर, और इस एंगल को हम कहेंगे एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, ठीक है। अब देखो क्या हो रहा है, जब ये इस पॉइंट पर गिरी है तो भाई यहां पर भी एक लाइन ड्रॉ करेंगे हम, है ना, नॉर्मल ड्रॉ करेंगे, इसे बोलेंगे नॉर्मल टू एन टू, ठीक है जी। और अब इस बात को समझना कि लाइट डेंसर से वापस कहां जा रही है, रेरर में, यानी एयर में वापस जा रही है, है ना। यहां एयर है ना, या बाहर एयर है ना भाई, एयर में वापस जा रही है। एयर कैसा है, रेरर मीडियम है फिर से, तो फिर से डेंसर में, डेंसर में से निकल के किसमें जा रही है, रेरर में जा रही है। तो आप एक बात बताओ, जब डेंसर से रेरर में जाएगी तो it will bend towards normal या अवे फ्रॉम नॉर्मल? तो इसका आंसर है भाई ये नॉर्मल से अवे भागेगी, है ना। पहले नॉर्मल की तरफ आई थी, अब नॉर्मल की तरफ नहीं आएगी, अब नॉर्मल से अवे आएगी ऐसे। तो इस बात को समझ लेना कि जब भी लाइट प्रिज्म पर गिरती है, ठीक है, जब भी लाइट प्रिज्म पर गिरती है दो बार बेंड करती है टुवर्ड्स द बेस, बेस की तरफ, ये बेस है ना प्रिज्म का, दो बार बेंड करती है, एक बार यहां और एक बार और, ठीक है ना। ये जब बाहर निकली है फाइनली, इसे बोलते हैं इमरजेंट रे, और इस एंगल को बोलते हैं एंगल ऑफ इमरजेंस। यहां तक तो सारी बात स्लैब जैसी है, स्लैब पड़ा था ना लाइट में, वहां पर भी तो था, एयर से आती ग्लास में, फिर ग्लास से आती वापस एयर में, incident ray, refracted ray, emergent ray, angle I, angle R, angle E, सब वैसे के वैसे ही है। नॉर्मल वन, नॉर्मल टू, सब वैसे के वैसे ही है। तो यहां पर अलग क्या है, यहां पर अलग है दो और एंगल, मतलब टोटल पांच एंगल है सर। हाँ टोटल पांच एंगल है जो आपको पढ़ने हैं। एक तो एंगल आई है, एक एंगल आर है, एक एंगल ई है, दो एंगल और है। कौन कौन से? उसमें से एक एंगल है ए, ये वाला एंगल, ठीक है, ये प्रिज्म का एंगल है, इसका नाम है एंगल ऑफ प्रिज्म। मोस्टली साठ डिग्री होता है इक्विलेटरल अगर प्रिज्म है तो, और नहीं होता इक्विलेटरल तो भाई फिर नहीं होगा, है ना। इसे कहते हैं एंगल ऑफ प्रिज्म, है ना, फिक्स रहता है ये, एक बार प्रिज्म बन गया तो बन गया, अब ये चेंज तो हो नहीं सकता। तो ये कहते हैं, ये कहलाता है क्या, ये कहलाता है एंगल ऑफ प्रिज्म, ठीक है ना। और एक पांचवा एंगल बहुत है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि आपको जानना है, वो ये है कि मान लो अगर ये इंसिडेंट रे को मैं आगे एक्सटेंड कर दूं, ठीक है, और इस इमरजेंट रे को मैं पीछे एक्सटेंड कर दूं, तो इनके बीच में ये जो एंगल मिलता है ना मुझको, इस एंगल को बोलते हैं एंगल डेल। ये होता है एंगल ऑफ डेविएशन। इसे क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं एंगल ऑफ डेविएशन। इसे ऐसा नाम क्यों दिया गया? डेविएशन का मतलब होता है भटकना, है ना। यह नाम क्यों रखा गया इसका, आप खुद सोचो। ये जो इंसिडेंट रे है, अगर ये प्रिज्म ना होता तो सीधी निकल जाती, लेकिन नहीं निकली। ये तो यहां से लेके पूरी यहां तक क्या हो गई, बेंड हो गई, है ना। जानी ऐसे थी, चली ऐसे गई, जानी ऐसे थी, चली ऐसे गई। तो दोनों के बीच का जो एंगल बनता है उसी को बोलते हैं एंगल ऑफ डेविएशन। यानी जानी तो ओरिजिनल पाथ पर थी लेकिन भटक गई, और भटक के किसी और पाथ पर निकल के चली गई। और एक बार नहीं भटकी, दो बार भटकी, लेकिन फाइनल जितनी भटकी वो बतानी है आपने। फाइनली जो भटकी है वो क्या है, ये जो एयर में निकल गई है, और उससे लेकर के इस इंसिडेंट तक का जो एंगल होता है that is called angle of deviation, ठीक है ना। अब ये जो एंगल ऑफ डेविएशन है ये हर वेवलेंथ के लिए अलग अलग होता है, इसी को हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं। तो भाई ये डायग्राम था मोनोक्रोमेटिक लाइट का। नेक्स्ट जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे जब हम व्हाइट लाइट डालते हैं प्रिज्म पर तब क्या होता है। देखो भाई सबसे पहले आप ये समझो कि व्हाइट लाइट क्या चीज होती है। What is white light? देखो white light is mixture of seven colours. VIBGYOR, VIBGYOR क्या होता है? Violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. इन सब, इन सात रंगों को जब मिला लेते हैं बराबर मात्रा में तो सफेद रंग ही दिखता है। यानी सफेद लाइट असल में मिक्सचर है किसका? इन सात रंगों का, है ना। सफेद लाइट क्या है? मिक्सचर है इन सात रंगों का। और जब ये लाइट प्रिज्म पर गिरती है तो ये स्प्लिट हो जाती है, ये बट जाती है। कितने रंगों में? अगेन जितनों, जित, जितनों से मिलके बनी है, सात से मिलके बनी है, सात रंगों में बढ़ जाएगी। और जो बट जाएगी उसे बोलेंगे स्प्लिटिंग, उसे बोलेंगे स्प्लिटिंग। तो splitting of white light into its seven constituent colours when it passes through glass prism. जब ग्लास प्रिज्म से पास करेगी ये लाइट तो सात रंगों में क्या होने वाली है? बटने वाली है। और ये बट जाएगी तो बस इसी को क्या बोलेंगे? इसी को बोलेंगे डिस्पर्जन। डिस्पर्स हो जाना लाइट का, है ना, डिस्पर्जन ऑफ व्हाइट लाइट। इसी को क्या बोलेंगे? डिस्पर्जन ऑफ व्हाइट लाइट, ठीक है। आपने एक चीज देखी कि सबसे नीचे जो रंग आ रहा है वो वायलेट है, उसके बाद इंडिगो, फिर ब्लू, ग्रीन, येलो, ऑरेंज और रेड, है ना, ऐसे हो रहा है ना। तो सबसे कम जो भटका है वो कौन सा रंग है? वो लाल है। कैसे निकाला? ऐसे। इसको आगे एक्सटेंड करो, है ना, इसको आगे एक्सटेंड किया, देखो ये जो एंगल रेड के साथ बन रहा है ये सबसे छोटा एंगल है, दिस इज डेल आर, है ना। और जो ये वाला एंगल बनेगा किसके साथ? वायलेट के साथ, ये होगा डेल वी। आप इस बात को समझो कि जो डेल वी होगा वो बहुत बड़ा एंगल होगा as compare to del R, समझ रहे हो ना।
वायलेट का डेविएशन सबसे ज्यादा है और रेड का डेविएशन सबसे कम है सातों में से, ठीक है ना। ऐसा है क्यों? ऐसा इसलिए है बेटा क्योंकि रेड की ना वेवलेंथ सबसे ज्यादा है और वायलेट की वेवलेंथ सबसे कम है। सर ये वेवलेंथ क्या होती है, आओ समझाएं। देखो मैंने आपसे कहा था कि लाइट एक वेव है। कब कहा था? जब लाइट स्टार्ट किया था उसके स्टार्टिंग में कहा था कि लाइट रे तो है ही है लेकिन लाइट वेव भी है, है ना। और जो ये वेव है ना, तो ये बहुत बड़ा Electromagnetic Spectrum है, यानी डिफरेंट डिफरेंट वेव्स हैं, जैसे gamma rays, X rays, UV rays, visible light जो हमको आंखों से दिखती है, ये रंग, ये रंगों भरी दुनिया जो हमको आंखों से दिखती है, है ना, वो असल में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के रेडिएशन है। इंफ्रारेड, माइक्रोवेव, रेडियो वेव, ये सब की सब क्या है भाई? ये इनका सबका उत्पत्ति स्थान एक ही है, इन सबका जन्म एक ही है। और कहां से हुआ है? वो व्हाइट लाइट, ओ वो सनलाइट, सन से इन सबका जन्म हुआ है। नेचुरली ये हमारे अर्थ पर जो आती हैं वो सन से आती हैं, सब की सब सन से आती है। गामा रेज भी सन से, एक्स रेज भी, यूवी तो आपको पता आती है, इंफ्रारेड भी आती है, विजिबल रेज, इसके अलावा ये सारी रेज भी कहां से आती है बेटा? सन से आती है। क्या सर हम इनको आर्टिफिशियली प्रोड्यूस नहीं कर सकते क्या? करते हैं। गामा रेज कैंसर ट्रीटमेंट में प्रोड्यूस होती है तो धूप थोड़ी, धूप से थोड़ी करते हैं, कोबाल्ट 60 यूज करते हैं, वो गामा का रेडिएशन फेंकता है। एक्सरेज के लिए धूप थोड़ी यूज करते हैं, एक्सरे के लिए मशीन होती है, वहां पर एक्सरे जनरेशन, जनरेशन करते हैं। यूवी रेज आपके घर में जो एक्वा गार्ड लगा हुआ है जो पानी साफ करता है, उसमें यूवी टेक्नोलॉजी यूज होती है आजकल जर्म्स को किल करने के लिए। विजिबल रेज आपके घर में बल्ब लगे हुए हैं, लगे हैं ना भाई, इस टाइम पर आप मुझे देख पा रहे हो, तो वो जो स्क्रीन है, वो एलईडी स्क्रीन जिससे आप मुझे देख पा रहे हो, वो भी तो रंग फेंक रही है, तो विजिबल लाइट फेंकती है, आर्टिफिशियली भी फेंका जाता है, ये थोड़ी कि सन से ही लेंगे सबके सब, आर्टिफिशियली प्रोड्यूस होते हैं। इंफ्रारेड आर्टिफिशियली प्रोड्यूस होती है आपके टीवी रिमोट में, आपके एसी रिमोट में, गाड़ी की सेंट्रल लॉकिंग, चोर अलार्म जो होता है वो सब इंफ्रारेड है। जो लिफ्ट पर आप पैर अटका देते हो, लिफ्ट बंद नहीं होती उसके बाद, वो इंफ्रारेड सेंसर है, इस वजह से बंद नहीं होती। माइक्रोवेव अवन होता है, खाना गर्म करता है माइक्रोवेव के अंदर, आपको पता है, तो माइक्रोवेव जो है वो, वो भी क्या है। और रेडियो वेव्स, आप फोन यूज करते हो, आप टीवी यूज करते हो, आप रेडियो चलाते हो, आप वाईफाई चलाते हो, आप ब्लूटूथ चलाते हो, वो सब रेडियो वेव्स पे तो काम करता है। लेकिन एक बात है, हमारी आंखें ना सिर्फ इसी रेंज को देख पाती है। जैसे याद है नाइन्थ क्लास के अंदर हमारे कान 20 हर्ट्ज से लेकर के 20,000 हर्ट्ज को ही सुन पाते थे, उससे बियॉन्ड नहीं सुन पाते थे ना। ऐसे ही लाइट के साथ भी है, लाइट भी ना इन रंगों के अलावा इससे बियॉन्ड जितनी भी स्पेक्ट्रम है उसको हम लोग देख नहीं पाते। ये सारा इनविजिबल है, ये सारा हमारी आंखों को क्या है, इनविजिबल है, ठीक है ना। ये सब हमारी आंखें नहीं देख पाती। तो हमारी आंखें कहां से कहां तक देख लेती हैं? हमारी आंखें देख पाती हैं बेटा 400 नैनोमीटर से लेकर के, देखो यहां लिखा हुआ है 400 नैनोमीटर से लेकर के और 700 नैनोमीटर तक, यानी रेड की wavelength 700, orange, yellow, green, blue, indigo, violet की क्या है 400। तो 400 नैनोमीटर से लेकर के 700 नैनोमीटर तक हम देख पाते हैं, ठीक है ना। 400, एक नैनोमीटर का मतलब होता है 10 की पावर माइनस नाइन मीटर, ठीक है ना। तो आप समझ जाओ 400 से लेकर के 700 नैनोमीटर के बीच की जो ये रेंज है ना, सिर्फ यही अपने को दिखाई पड़ती है, इससे बियॉन्ड अपने को दिखाई नहीं पड़ता, ठीक है ना। तो आप ये सोचोगे सर इसको व्हाइट लाइट क्यों कहे जा रहे हो बार बार? क्योंकि बेटा न्यूटन ने एक्सपेरिमेंट किया, इन सात रंगों को मिलाया, एक डिस्क पर रखा और डिस्क को घुमाई, तो डिस्क जब घूमी ना तो व्हाइट कलर दिखने लगा। इससे पता ही चलता है कि भाई जहां से भी ये रंग सारे आ रहे हैं ना, वो व्हाइट सोर्स होगा जरूर, है ना। वो जरूर क्या कर रहा है, व्हाइट लाइट फेंक रहा है। जैसे आपके कमरे में एक सीएफएल बल्ब लगा हुआ, आपके कमरे में एक एलईडी बल्ब लगा होगा, क्या वो व्हाइट लाइट फेंक रहा है कि नहीं फेंक रहा? ट्यूबलाइट लगी है ना घर के अंदर, कमरे के अंदर, क्या वो व्हाइट लाइट फेंकती है क्या? हाँ बिल्कुल फेंकती है। तो सारे रंग दिखने लगते हैं ना, जैसे ही फेंकती है सारे रंग दिखते हैं। बोतल नीली दिखती है, जूता पीला दिखता है, जुराब लाल दिखती है, जो भी है घर में पड़ा हुआ आसपास, वो अपने अपने रंगों को दिखाने लगती है। रंग उसके अपने नहीं होते, रंग तो लाइट से आते हैं, ये मैं आपको पहले भी समझा चुका हूं। रंग उसके अपने नहीं होते, रंग तो कहां से आते हैं, लाइट से आते हैं। तो लाइट के पास ही सारे रंग हैं, लाइट ही सोर्स है सारे रंगों का। तो जो व्हाइट लाइट है ना, वो असल में इन सब रंगों का मिक्सचर है, ठीक है ना। तो जब सन से लाइट आती है ना, तो वो व्हाइट कलर की होती है। सर वो तो पीली होती है, धूप, धूप तो पीली देखी है हमने, सन तो हमको पीला दिखाई देता है। बेटा हम उसको एटमॉस्फेयर के थ्रू देखते हैं, इसलिए स्कैटरिंग होती है, जिस वजह से हमको पीला दिखाई देता है, नहीं तो हमको पीला ना दिखता। अगर एटमॉस्फेयर नहीं होता ना, मान लो एटमॉस्फेयर ही नहीं है, वायुमंडल ही नहीं है हमारे ऊपर, हमारे ऊपर वायुमंडल ही नहीं है, सीधा स्पेस देख सकते हैं हम, डायरेक्ट हमको स्पेस दिखाई देता है अगर, तो आपको सन का कलर व्हाइट दिखेगा, जो उसका ओरिजिनल कलर है। सूरज का ओरिजिनल कलर लाल नहीं है, सूरज कोई आग का गोला नहीं है, वहां पर कोई आग नहीं लगी हुई, वहां पर कोई कंबशन रिएक्शन नहीं चल रहा, इस बात को समझ जाना। वहां कोई कंबशन रिएक्शन प्ले आउट नहीं कर रहा, वहां पर न्यूक्लियर रिएक्शन चल रहा है। दो हाइड्रोजन के न्यूक्लियस फ्यूज हो रहे हैं और हीलियम का बड़ा न्यूक्लियस बना रहे हैं। इसमें जो एनर्जी निकल रही है ना, वो लाइट के फॉर्म में आ रही है और हीट के फॉर्म में भी आ रही है, समझे? तो जिस तरीके से एक बल्ब आपके कमरे में जो लगा है, ट्यूबलाइट आपके कमरे में लगी है, जो व्हाइट लाइट फेंक रही है ना, बिल्कुल सन भी यही काम कर रहा है, ठीक है ना। सन की एक्चुअल इमेज जो आप स्पेस से लोगे वो व्हाइट आती है। दिखा देता हूं, दिखा देता हूं मैं, ये एक्चुअल इमेजेस है सन की जो स्पेस से ली गई है। तो क्या आपको यहां पर सन कोई पीला आग का गोला, लाल आग का गोला दिखाई पड़ रहा है क्या? हम्म, नहीं नहीं, ना पीला है ना लाल है, वो तो व्हाइट है, वो तो सफेद है। देख लो चांद की सतह से दिखा रखा है सूरज, ठीक है ना। यहां देख लो किसी स्पेसशिप से दिखा रखा है, यहां एक जो अपना एस्ट्रोनॉट जो सेल्फी ले रहा है सूरज के साथ, है ना। तो आपको क्या दिख रहा है? आपको व्हाइट कलर दिख रहा है, जैसे बाकी सितारे दिखते हैं। सन क्या सितारा नहीं है क्या? सन क्या स्टार नहीं है क्या? तो वो व्हाइट लाइट नहीं फेंकेगा, जैसे बाकी के सारे स्टार व्हाइट हैं, सन भी व्हाइट है, ठीक है ना, सन भी व्हाइट है। तो सन क्या फेंकता है? सन फेंकता है व्हाइट लाइट। और जब ये व्हाइट लाइट आकर के गिरती है प्रिज्म पर, तो सबकी अलग अलग वेवलेंथ होने के चलते, है ना, 400, 450, 500, 550, 600, 650, 700, ये सबकी अलग अलग वेवलेंथ है ना, सब अपने अपने एंगल पर क्या करती हैं, डेविएट हो जाती हैं। सबका अपना अपना डेल होता है, क्योंकि सबका वेवलेंथ अलग अलग होता है, ठीक है जी। तो ये कहानी थी डिस्पर्जन के पीछे। चलिए नेक्स्ट हम लोग चलते हैं और बात करते हैं। ओके, एक ये भी देख लो, जो सीक्वेंस होती है इन कलर की उनको विबग्योर कहते हैं, और जो ये बैंड होता है सात रंगों का उसे स्पेक्ट्रम कहते हैं। विजिबल स्पेक्ट्रम इसका पूरा नाम है, ठीक है ना। विबग्योर वो लिखा हुआ है, है ना, आप देख सकते हो साइड में सुंदर सुंदर ड्राइंग कर रखी है, ठीक है। एक छोटा सा टॉपिक आता है रिकॉम्बिनेशन, फटाफट से समझ लेते हैं इसको। आपने एक प्रिज्म पर व्हाइट लाइट फेंकी, व्हाइट लाइट का मतलब सातों रंग। आपको पता सबसे ऊपर जो रंग मिलेगा वो लाल होगा, और सबसे नीचे जो रंग मिलेगा वो वो वायलेट होगा। अब ये वायलेट और बाहर निकलेगा, रेड भी और बाहर निकलेगा। फिर क्या करता है पता है, एक उल्टा प्रिज्म अगर आप इसके सामने रख दोगे ना, तो ये सात के सात रंग क्या होते हैं, वापस से कंबाइन हो जाते हैं। ये सेवन के सेवन कलर्स क्या होते हैं, वापस से कंबाइन हो जाएंगे, और वापस से कंबाइन होके वापस से कंबाइन होके ये व्हाइट ही निकलेंगे, ये सफेद ही निकलेंगे, और सफेद निकल करके कहां जाएंगे, स्क्रीन पर, ठीक है। मैंने बीच के रंग नहीं दिखाए हैं क्योंकि सारे रंग दिखाता तो और खराब बनता, पहले इतना खराब बना डायग्राम <laughs> और खराब बनता, ठीक है ना। तो आप दो दो कोने वाले रंग दिखाओ, बस काम चल जाएगा, ठीक है। ऊपर रेड दिखाना, नीचे वायलेट दिखाना, क्योंकि वायलेट ज्यादा डेविएट होता है, रेड कम डेविएट होता है, उससे उल्टा जो लगेगा व्हाइट लाइट वापस से बन जाएगी, ठीक है जी। तो this is recombination of dispersed light, ठीक है। ओके, नेक्स्ट हम लोग चलते बात करते हैं रेनबो की। देखो रेनबो या इंद्रधनुष कब बनता है? बारिश आई हुई होनी चाहिए, अभी बारिश आई हुई होनी चाहिए, यानी बारिश अभी अभी खत्म हुई होनी चाहिए, और साथ में सनलाइट भी होनी चाहिए, ठीक है ना। दोनों चीजें अगर होंगी तो काम बन जाएगा। लेकिन और सुनो, अभी इसमें भी एक पेच है, जो बूंदे हैं ना पानी की, वो इतनी बड़ी भी नहीं होनी चाहिए कि ग्रेविटी लगे और नीचे गिर जाए, वो हवा में लटकी हुई बूंदे होनी चाहिए। Suspended air, suspended water droplets in air. Suspended का मतलब होता है लटकी हुई, एयर में पानी की बूंदें लटकी हुई होनी चाहिए। उन पर अगर सनलाइट गिरती है, जो कि व्हाइट लाइट है, ये सात रंगों में बट जाएगी।
है ना। सात रंगों में क्या होगी, बढ़ जाएगी। सबसे ऊपर लाल मिलेगा और सबसे नीचे मिलेगा वायलेट, सबसे नीचे मिलेगा वायलेट, ठीक है ना। तो सबसे पहला फिनोमेना जो यहां पर होता है ना, number one, number one phenomena जो होता है इट इज कॉल्ड डिस्पर्जन, सात रंगों में बटना, ये सबसे पहला होता है। नंबर दो, नंबर दो होता है इस तरफ। नंबर दो में सुनो क्या होता है। नंबर दो में यह होता है कि भाई यहां से ना ऐसा नहीं है कि कुछ कलर बाहर नहीं निकलता, बाहर भी आता है। वायलेट का भी ऐसा ही है, कुछ कलर यहां से बाहर भी आता है, लेकिन लेकिन जिस तरीके से किसी भी सरफेस पर ऐसा भी होता है कि रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन दोनों हो रही है। जैसे आपने मान लो अपना मुंह, फेस पानी के परात में देखा या कुएं में देखा या तालाब में देखा, तो आपको आपका फेस भी दिखता है, है ना, और नीचे वाली मछली भी दिखती है। ऐसा होता है कि नहीं होता? आपको हमारा फेस, आपको अपना फेस भी दिखता है, यानी रिफ्लेक्शन भी दिखती है और आर पार भी दिखता है, रिफ्रैक्शन भी दिखती है। तो यहां पर भी ऐसा ही होता है, लाइट आर पार भी जाती है। ऐसा नहीं है कि लाइट यहां से निकल के पार नहीं जाएगी, जाएगी, लेकिन कुछ पार्ट उस लाइट का वापस घूमेगा भी, रिफ्लेक्ट भी होगा, ठीक है ना। ऐसी रेड के साथ भी होगा, रेड की भी कुछ लाइट क्या करेगी, रिफ्लेक्ट भी होगी, और यहां से निकल के फिर ये बाहर आएगी, है ना, यहां से निकल के बाहर आएगी। और फिर कोई ऑब्जर्वर यहां खड़ा होगा, है ना, जिसके सर के पीछे सन होना चाहिए, यह ध्यान रखना, सन की तरफ नहीं, क्योंकि आप सोचोगे सर यहां से बाहर आई है अगर, तो यहां पर भी आंख लगा के कोई देखेगा तो उसको रेनबो यहां भी दिखना चाहिए फिर तो, है ना, यहां भी रेनबो बनना चाहिए, यहां भी रेनबो बनना चाहिए। तो ऐसा होता है क्या इधर भी रेनबो उधर भी रेनबो? नहीं होता ऐसा, नहीं होता ऐसा। क्यों नहीं होता? क्यों नहीं होता? जो यहां पे खड़ा ऑब्जर्वर है ना, उसे सूरज ही इतना तेज दिख रहा होगा कि उसको रेनबो नहीं दिखेगा। इसलिए हमेशा सूरज से अपोजिट साइड पर ही रेनबो दिखता है। यानी आप यहां खड़े रहोगे कुछ नहीं दिखेगा, आप यहां के देखोगे तो ये वाली लाइट जो आपकी आंख में गिरेगी ना, ये बनाएगी इंद्रधनुष, ठीक है ना। ये वाली लाइट क्या बनाएगी? इंद्रधनुष। यहां ऊपर रेड दिखेगा, नीचे वाले दिखेगा, सारे रंग इसके बीच में दिखेंगे आपको, ठीक है जी। ध्यान रखना कि हमेशा हेड से पीछे यहां सन होना चाहिए, वहां से ऐसे लाइट निकल के आएगी, बूंद पे गिरेगी, टकरा करके वापस आंख में गिरेगी, सामने रेनबो दिखाई देता है, ये होता है, ठीक है। तो देख लो भाई, water droplets act like small prism. Water droplet जो है वो छोटे छोटे प्रिज्म जैसा एक्ट करते हैं, वो रिफ्रैक्ट होते हैं और डिस्पर्स होते हैं। नंबर वन यही है, है ना, नंबर वन यही है। नंबर टू ये जो था इसे बोलते हैं बेटा इंटरनल रिफ्लेक्शन। यहां जो होती है ना नंबर टू पर, इसे इसे बोलते हैं internal reflection. Total internal reflection नहीं कहते इसको। एनसीईआरटी में लिखा हुआ है इंटरनली रिफ्लेक्टेड, देखो लिखा हुआ है incident sunlight then reflected internally, ये नंबर दो है, ठीक है ना। रिफ्लेक्ट होती है कैसे? इंटरनली, अंदर ही घूम जाती है लाइट, टकराई और अंदर ही घूम गई, इसे बोलते हैं इंटरनल रिफ्लेक्शन। और फिर नंबर तीन, जिसमें सिर्फ सिंपल रिफ्रैक्शन होती है, सिंपल रिफ्रैक्शन होती है ना। देखो रिफ्रैक्ट इट अगेन, ये नंबर तीन है, when it comes out of the rain drop, तो रेन ड्रॉप से बाहर आ जाएगी। बस इन बातों का आपने ध्यान रखना है। सबसे पहले गिरी, सात रंगों में बट गई, फिर वापस आ गई इंटरनल रिफ्लेक्शन से, और फिर निकल के बाहर आई रिफ्रैक्शन से। एनसीईआरटी को फॉलो करना है, इधर उधर की बातों को फॉलो नहीं करना, ठीक है जी। तो देखो सबसे पहले डिस्पर्शन हुआ, फिर इंटरनल रिफ्लेक्शन हुई, और फिर ये सब रंग कहां पहुंच गए, ऑब्जर्वर की आंख तक पहुंच गए, ठीक है ना। रेड कलर यहां दिखेगा, ये कोई जरूरी नहीं होता कि रेड कलर हमेशा ऊपर दिखे या नीचे दिखे, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है ना। डिपेंड करता है किस तरफ से एंगल से लाइट आ रही है, ठीक है। और ये ध्यान रखना कि भाई रेनबो जो बनेगा वो हमेशा always formed in direction opposite to that of the sun, sun से हमेशा उल्टी दिशा में ही रेनबो दिखाई देगा, ठीक जी। आगे चलते हैं हम लोग भाई, और नेक्स्ट टॉपिक है अपना प्यारा एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन, ठीक है। देखो एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन का मतलब होता है, रिफ्रैक्शन का मतलब होता है बेंडिंग होना, लेकिन किसकी वजह से बेंडिंग हो रही है? एटमॉस्फेयर की वजह से बेंडिंग हो रही है। अब आप सोचोगे एटमॉस्फेयर की वजह से बेंडिंग क्यों हो रही है, मैं समझाता हूं। देखो लाइट वैक्यूम में जब होती है ना, तो वैक्यूम में बिल्कुल सीधी चलती है। क्यों? क्योंकि उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वन, बहुत ही रेरर है, सबसे रेरर मीडियम कौन है? वैक्यूम ही है। लेकिन बेटा जैसे ही वो जैसे ही वो एटमॉस्फेयर की लेयर्स में घुसती है ना, तो वहां पर एयर है, और एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है 1.003, जो कि डेंसर हुआ। तो लाइट कहां से कहां घुस रही है? रेरर से डेंसर घुस रही है। तो बेंड नहीं होनी चाहिए क्या? होनी चाहिए, तो बेंड होगी, बेंड होगी, कोई नहीं रोक सकता, लाइट बेंड होगी। तो होता क्या कि मान लो कोई दूर का स्टार है, कोई स्टार है, पॉइंट सोर्स स्टार है, वहां से लाइट आ रही है, एक सिंगल रे आ रही है, है ना, और वो पहले यहां बेंड हुई, फिर यहां बेंड हुई, फिर यहां बेंड हुई, यहां बेंड होती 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 ऐसे, है ना, ऐसे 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 बेंड होती हुई किसी ऑब्जर्वर की आंख में गई है, किसी ऑब्जर्वर की आंख में घुसी है, ठीक है। तो उसको उसको जो स्टार दिखाई देगा वो तो यहां दिखाई देगा सामने। क्या बात को समझ रहे हो भाई? जैसी जैसी लाइट मुड़ के उसकी आंख में गई है, उसी के सिधाई में तो उसको स्टार दिखेगा, है ना, क्योंकि लाइट ऐसे आती ऐसे आती ऐसे चली जाती है। अगर यहां पर कोई होता मान लो, है ना, अगर कोई एटमॉस्फेयर ना होता तो, तो ऐसे आ जाती सीधी लाइट, लेकिन ऐसे नहीं आई, ऐसे नहीं आई, ये कैसे आई? ये मुड़ के आई, मुड़ के आई तो फिर क्या होगा, स्टार कहीं और बनेगा। इसे कहते हैं एक्चुअल स्टार और इसे कहते हैं एपरेंट स्टार, ठीक है जी। ये जो सितारा था जहां से लाइट एक्चुअली में आ रही थी, जो मुड़ के आई है, ठीक है ना, उसके कॉरेस्पॉन्डिंग जो इमेज बनेगी ना, ये सिर्फ इमेज है बेटा, ये असली का तारा थोड़ी ना, ये तो सिर्फ इमेज है, असली का तारा नहीं है। ये असली का तारा, ये रियल है, ये रियल है, ये तो इमेज है इसकी, ठीक है ना। तो इमेज बनती है सामने, ठीक है, इमेज बनती है सामने। अब बात ये आती है कि भाई ठीक है, एक तो एक तो स्टार की जो इमेज है, एक तो जो स्टार की जो इमेज है वो असली नहीं है, मतलब जो सितारा है वो अपनी पोजीशन पर है ही नहीं, वो तो कहीं और है, है ना। लेकिन टिमटिमा क्यों रहा है, ट्विंकलिंग क्यों कर रहा है, इसके पीछे रीजन क्या है? तो ट्विंकलिंग के पीछे रीजन सुनो क्या है, अभी हम वही पढ़ने वाले ट्विंकलिंग ऑफ स्टार। तो ट्विंकलिंग क्यों होती है ये सुनो। ट्विंकलिंग के पीछे बेटा, बेटा जी रीजन ये है कि धरती घूम रही है और एटमॉस्फेयर की लेयर्स भी क्या कर रही हैं, वो भी घूम रही हैं, है ना, और डिफरेंट डिफरेंट स्पीड से घूम रही है। तो अब क्या होगा, अब ये होगा कि भाई पहले लाइट अगर ऐसे मुड़ के आई थी तो यहां पर सितारा बना था, अगली बार किसी और एंगल पे मुड़ के आएगी तो कहीं और सितारा बनेगा, अगली बार किसी और एंगल पे मुड़ के आएगी तो कहीं और सितारा बनेगा, अगली बार किसी और एंगल मुड़ के आएगी तो कहीं और सितारा बनेगा। तो होता क्या है कि स्टार की ना जो एपरेंट इमेज है ना उसकी पोजीशन चेंज होती है, कभी यहां, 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 कभी यहां। तो ऐसा कर, ऐसा लगता है कि टिमटिमा रहा है, क्योंकि एटमॉस्फेरिक कंडीशंस लगातार चेंज हो रही है, ठीक है ना। जो बारह बजकर दस मिनट एक सेकंड पर एटमॉस्फेयर होगा वो बारह बज के दस मिनट दो सेकंड पर नहीं होगा, वो बारह बजकर दस मिनट तीन सेकंड पर नहीं होगा, यानी हर सेकंड ही क्या हो रही होगी, एटमॉस्फेरिक कंडीशंस बदल रही होंगी। और एटमॉस्फेरिक कंडीशन अगर बदल रही हैं तो फिर एपरेंट स्टार की जो इमेज है वो भी क्या होती रहेगी, बार बार अपनी पोजीशन को चेंज करती रहेगी। और पोजीशन अगर चेंज हो रही है तो पोजीशन अगर चेंज हो रही है तो तो आपको ऐसा लगेगा तारा क्या कर रहा है, टिमटिमा रहा है, क्योंकि तारा कभी यहां बनेगा फिर हट जाएगा, फिर यहां बनेगा हट जाएगा, फिर यहां बनेगा हट जाएगा, फिर यहां बनेगा हट जाएगा, फिर इधर बनेगा हट जाएगा, फिर इधर बनेगा हट जाएगा, बनेगा हटेगा, बनेगा हटेगा, बनेगा हटेगा, ये चलता रहेगा। आओ पढ़ लेते हैं स्टार ट्विंकल क्यों करता है। करता है एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन की वजह से। Distant star act like a point source of light. बोल रहा है कि जो दूर का तारा है ना वो पॉइंट सोर्स की तरह काम करता है। As the beam of star light keeps on deviating from its path, apparent position of the star keeps on changing. देख लो, देख लो क्या लिखा हुआ है, जो मैंने बोला एग्जैक्ट वही लिखा हुआ है, है ना। ये लाइन पढ़ लो जो मैंने डब्बे बंद करी है। Apparent position of star keeps on changing, मतलब जो एपरेंट पोजीशन स्टार की है वो लगातार क्या कर रही है, बदल रही है। क्यों बदल रही है? क्योंकि फिजिकल कंडीशन जो है अर्थ के एटमॉस्फेयर की वो भी स्टेशनरी नहीं है, यानी वो भी सेम नहीं है, वो भी चेंज हो रही है। हाँ कि ना, वो भी चेंज हो रही है। इसलिए जो अमाउंट एंटर कर रही है लाइट की हमारी आंख में वो फ्लक्चुएट करती है, कभी ब्राइट हो जाती है, कभी डाम, कभी डिम हो जाती है, है ना। जो लाइट आ रही है कभी ज्यादा आई, कभी कम आई, कभी बीच में कोई पार्टिकल आ गया, कभी धूल का पार्टिकल आ गया, कभी धुएं का पार्टिकल आ गया, कभी वाटर वेपर आ गया, तो कभी ज्यादा लाइट आई, कभी कम, कभी ज्यादा, कभी कम, कभी ज्यादा, कभी कम। तो इसलिए क्या क्या लगेगा आपको कि टिमटिमा रहा है, लेकिन वो टिमटिमा नहीं रहा होता, वो अपनी अपरेंट पोजीशंस को क्या कर रहा होता है, चेंज कर रहा होता है। ठीक है जी, तो इससे ट्विंकलिंग इफेक्ट का जन्म होता है। लेकिन यहां पर एक सवाल और उठता है कि सर तारा तो टिमटिमा रहा है, है ना, लेकिन प्लेनेट क्यों नहीं ट्विंकल करते, है ना? Explain why the planets do not twinkle. Planet क्यों नहीं ट्विंकल करते, तो वो भी सुन लो भाई। प्लेनेट ट्विंकल इसलिए नहीं करते बेटा क्योंकि बात को समझो, आप धरती पर हो, आप अर्थ पर हो, ठीक है ना। स्टार बहुत दूर होते हैं, स्टार बहुत दूर होते हैं, ये स्टार है और ये बड़ा फार है, लेकिन प्लेनेट होता है पास, प्लेनेट होते हैं Near. स्टार से एक सिंगल लाइट निकल के आती होगी, है ना, एक सिंगल लाइट निकल के आएगी जो एटमॉस्फेयर में घुसेगी, सिंगल रे, सिंगल रे निकल के आएगी जो एटमॉस्फेयर में घुसेगी। लेकिन प्लेनेट के केस में ऐसा नहीं होता, प्लेनेट के केस में ऐसा नहीं होता। प्लेनेट में मल्टीपल पॉइंट सोर्सेज होते हैं भाई, क्योंकि वो पास में है ना, तो उसमें क्या है, मल्टीपल सोर्सेज हैं जहां से लाइट की रे निकल के आएगी। इससे भी आएगी निकल के, इससे भी आएगी निकल के, इससे भी आएगी निकल के, इससे भी आएगी, इससे भी आएगी, इससे भी आएगी, इससे भी आएगी, इससे भी, इससे भी, इससे भी, इससे भी, ये भी, ये भी, ये सब भी निकल निकल करके आएगी, ठीक है ना। तो यहां पर सिंगल रे नहीं आ रही, यहां पर बीम आ रही है, यहां पर बीम ऑफ लाइट है, यहां पर बंच ऑफ लाइट रेज है। तो आप खुद बताओ, आप खुद सोचो इस बात को कि जो एटमॉस्फेयर धरती के ऊपर है उसके लिए एक सिंगल रे को तो मोड़ना बार बार, उसकी कहीं कहीं जगह पर इमेज बनाना, ये तो पॉसिबल है, लेकिन इतनी सारी बीम ऑफ लाइट जो पास से आ रही है उसको क्या मोड़ पाना पॉसिबल होगा? नहीं होगा। चलो मान लेते हैं कि कुछ लाइट को मोड़ भी देती हो, कुछ एक लाइट को मोड़ दिया, जैसे मान लो 20% लाइट को मोड़ भी देते हो, तब भी 80% लाइट उतनी ही आती रहेगी। और कभी मान लो 20% यहां वाली को मोड़ देती हो तो 80% ये वाली आती रहेगी। कभी 20% वाली बीच वाली को मोड़ देती हो तो यहां और यहां मिलाकर के 80% वाली तब भी आती रहेगी। यानी कुछ पर्टिकुलर लाइट जो है ना वो कॉन्स्टेंटली आती रहती है प्लेनेट से, मून से, सन से, इसलिए मून, सन, प्लेनेट ये ट्विंकल इफेक्ट नहीं दिखाते। यहां लिख देता हूं साइड में, समझ गए ना बात को भाई। सारी की सारी बीम को मोड़ना आसान बात थोड़ी ना है। एक सिंगल रे को तो मोड़ दूंगी, एटमॉस्फेयर कहती है सिंगल रे को तो मोड़ दूंगी, लेकिन पूरी बीम को कैसे मोड़ पाऊंगी भाई? तो कुछ कुछ लाइट को कभी मोड़ दिया, कभी किसी को मोड़ दिया, कभी किसी को मोड़ दिया, लेकिन ओवरऑल लाइट उतनी ही आती रहती है, ठीक है ना। एवरेज लाइट उतनी ही चली आती है प्लेनेट से धरती पर। तो यहां लिख देता हूं, planets are collection of point sources, ठीक है ना, out of which multiple rays are incoming, ठीक है ना, मल्टीपल रेज आ रही हैं। अब मल्टीपल रेज आ रही हैं तो क्या होगा, the average light, the average amount of light is constant, so Twinkling effect is nullified, ठीक है ना। ट्विंकलिंग इफेक्ट क्या होगा? नलीफाई हो जाएगा बेटा, ठीक है जी। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं, बात करते हैं एडवांस सनराइज डिलेड सनसेट के बारे में, ठीक है। देखो सनराइज से पहले ही सनराइज हो जाना, एक्चुअल सनराइज से पहले ही सन दिखने लग जाना और सनसेट में डिले हो जाना, यानी सनसेट एक्चुअली में हो चुका है लेकिन तब भी सन दिखे जा रहा है, उसे बोलते हैं डिलेड सनसेट, ठीक है ना। एडवांस सनराइज का मतलब सनराइज से पहले ही सनराइज हो गया और सनसेट में डिले हो गया, यानी सनसेट होने के बावजूद भी सन दिखे जा रहा है। यह कैसे होता है, आओ समझो। देखो एक लाइन होती है जिस लाइन को हम लोग कहते हैं होराइजन। होराइजन की हिंदी होती है क्षितिज। क्या मतलब होता है क्षितिज का? क्षितिज का मतलब होता है वो लाइन जहां पर आपको आसमान और जमीन मिलते हुए दिखते हैं। अपनी छत पर चढ़ जाओ, आपको सामने घर ही घर दिखेंगे ना, ऊपर से ऐसे आकाश आता हुआ दिखेगा, एक एक लाइन दिखेगी ऐसे हॉरिजॉन्टल, है ना, उसे क्या बोलोगे आप? होराइजन बोलोगे। कोई मैदान में खड़ा है मान लो, तो मैदान नीचे से और ऊपर से ऐसा लगता है कंबल ओढ़ रखा है, स्काई रूपी कंबल ऊपर से ओढ़ रखा है, तो जो बीच में वो लाइन दिखेगी उसे क्या बोलेंगे? होराइजन बोलेंगे। खेत में खड़े हो तो फसल खड़ी है आपकी खेत में, ऊपर से मान लो स्काई आ गया उड़ता हुआ, तो सामने बिल्कुल एकदम कोने पर जाकर के देखोगे तो एक लाइन दिखेगी आपको, उसे हम बोलते हैं होराइजन, ठीक है ना। जो चीज होराइजन से नीचे है वो डूबी हुई है, और जो चीज होराइजन के ऊपर आ गई वो उगी हुई होगी, समझ गए ना। तो मान लेते हैं अभी के सूरज एक्चुअली में डूबा हुआ है, एक्चुअल सन है ये, ये डूबा हुआ है, लेकिन होगा पता है क्या होगा? ये कि ये अपनी रोशनी को फेंक रहा होगा लगातार, है ना। येलो नहीं दिखेगा आपको, मैं ऑरेंज दिखा देता हूं, ठीक है ना। ये लगातार क्या कर रहा होगा? अपनी लाइट को फेंक रहा होगा, फेंक रहा होगा, फेंक रहा होगा, है ना। और ये जाएगी कहां? ये जाएगी एटमॉस्फेयर में, और एटमॉस्फेयर में जाके क्या हो जाएगी बेटा? बेंड हो जाएगी। होगी कि नहीं होगी? बिल्कुल होगी। जब ये होगी तो मान लो कोई ऑब्जर्वर खड़ा है आंख लगा के, कोई ऑब्जर्वर खड़ा है क्या आंख लगा के अपनी और देख रहा है, अरे तो लाइट सामने से आ रही है, सामने से लाइट आ रही है तो भाई क्या दिखेगा उसको? दिखेगा कि भाई ये जो लाइट आई, ये जो लाइट आई, ये बेंड होके जो आंख में गई है, भाई सूरज तो सामने है, है ना। सूरज तो कहां दिखेगा? सूरज तो दिखेगा सामने है। अब क्या ये असली का सूरज है क्या? ये उसकी सिर्फ इमेज है, ये उसकी सिर्फ क्या है? इमेज है। This is apparent sun, this is apparent sun. दोनों के बीच में जो गैप होता है दो मिनट का होता है, दो मिनट का गैप सुबह के टाइम। और सेम टू सेम जब ये ऐसे आएगा और एक्चुअली में डूब चुका होगा भाई, असलियत में डूब चुका होगा, है ना, एक्चुअल सनसेट हो चुका है, उसके बावजूद भी रे जो होगी ना वो मुड़ करके आंख में जाएगी और सामने दिखेगा क्या, सामने दिखेगा एपरेंट सन, एपरेंट सन। इसमें भी दो मिनट का गैप होता है। तो इस एटमॉस्फेयर के बेंडिंग होने की वजह से, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन ही तो हो रहा है यहां पर भी, ये बेंडिंग होने की वजह से दो मिनट सुबह और दो मिनट शाम, यानी चार मिनट टोटल दिन जो है ना वो बड़ा होता है, क्योंकि सूरज डूब चुका है लेकिन तब भी दिखे जा रहा है, और उगा ही नहीं है, पहले से दिखना चालू हो गया है। तो सर एक बात बताओ, क्या पूरा दिन ही हमको सन की इमेज दिखती रहती है क्या? एक्चुअल सन कभी नहीं दिखता, दिखता है सिर्फ बारह बजे। सिर्फ बारह बजे जब सन एकदम सर के ऊपर होता है ना, तो वो ऐसी लाइट फेंकता है जो कि बिल्कुल नॉर्मल पे आके गिरेगी, और तब जब बारह बजे आप ऐसे सन को देखोगे तो वो इमेज भी वही है और रियल सन भी वही है। लेकिन इसके अलावा एक्चुअल सन जो है वो डूब चुका है या फिर वो उगा ही नहीं है, तो उगा हुआ पहले से दिखना चालू हो गया और ऐसे यहां पर डूब तो चुका है लेकिन पहले से दिखना चालू हो गया, ठीक है ना। हम लोग चलते हैं अपने लास्ट टॉपिक की तरफ, ठीक है जी। लास्ट टॉपिक है हमारा स्कैटरिंग ऑफ लाइट, ठीक है। लास्ट टॉपिक है हमारा स्कैटरिंग ऑफ लाइट। स्कैटरिंग भी समझ लो क्या होता है। देखो भैया, मान लो कि भाई सन से व्हाइट लाइट आ रही है जिसके पास मल्टीपल वेवलेंथ्स होती हैं, बहुत सारी वेवलेंथ होती है उसके पास, है ना। तो उसमें से उसमें से जो एटमॉस्फेयर के पार्टिकल होते हैं ना, वो अपनी इच्छा अनुसार अपने डायामीटर के हिसाब से वेवलेंथ पकड़ लेते हैं और उस वेवलेंथ को क्या करते हैं, फैला देते हैं। बस इसी को कहते हैं स्कैटरिंग, ठीक है ना। देखो फिर से सुनो, स्कैटरिंग उन लाइट्स की होती है, ध्यान से सुनना, स्कैटरिंग उन लाइट्स की होती है जिनकी वेवलेंथ कम होती है। अब आप बताओ वेवलेंथ किसकी कम होती है? जो पेन मैंने यूज कर रखा है, कौन सा? Violet indigo blue. तो वायलेट इंडिगो ब्लू ये जो रंग होते हैं ना विबग्योर में से, इनकी वेवलेंथ आपको पता कम होती है। ये भाई साहब ज्यादा स्कैटर करते हैं, ठीक है ना। जो पार्टिकल होते हैं ना एटमॉस्फेयर के, ये जो पार्टिकल है किसका है? ये एटमॉस्फेरिक पार्टिकल है, है ना, ये एटमॉस्फेयर का पार्टिकल है, ठीक है ना, ये एटमॉस्फेयर का पार्टिकल है। इस पर जब लाइट पड़ेगी तो ये क्या कर देगा? स्कैटर कर देगा ब्लू कलर को। ब्लू कलर क्या हो जाएगा? स्कैटर हो जाएगा, और इसी वजह से स्काई का कलर भी ब्लू दिखाई देता है। ये देखो, why does the sky appear blue at daylight. देखो सन से व्हाइट लाइट आई, एटमॉस्फेयर में पार्टिकल्स हैं, पार्टिकलों ने क्या किया, अपनी पसंदीदा लाइट को पकड़ लिया। कौन सी? वायलेट, इंडिगो, ब्लू, क्योंकि उनकी वेवलेंथ क्या है, कम है। उनको पकड़ा, एब्जॉर्ब किया और री एमिट कर दिया। देखो ये फैला रहे हैं, blue colour is scattered away, फैला दिया और वही ब्लू कलर हमारी आंख में जाता है, इसलिए हमको नीला दिखाई देता है। पढ़ लेते हैं पीछे क्या लिखा हुआ है। Because of the phenomena of scattering, sunlight gets scattered by small air molecules. देखो, और फाइन पार्टिकल्स किसमें, एटमॉस्फेयर में जो बैठे हैं, ठीक है ना, उनके साथ दोस्ती हो जाती है, उसको एब्जॉर्ब करके री एमिट कर देते हैं, इसी को कहते हैं स्कैटरिंग, ठीक है ना। स्कैटरिंग इज, देखो क्या लिखा हुआ है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वेवलेंथ। यही बताया था मैंने आपको अभी, स्कैटरिंग ज्यादा वेवलेंथ कम, जिनकी वेवलेंथ कम है स्कैटरिंग ज्यादा होगी। तो blue, blue with the shortest wavelength scatter more. लेकिन आप बोलोगे सर वायलेट सबसे ज्यादा स्कैटर होना चाहिए, वो क्यों नहीं दिखता, नीला ही क्यों दिखता है? तो मैं इसका भी जवाब देता हूं आपको। देखो वायलेट कलर जो है ना, या इंडिगो कलर जो है ना, उसके लिए हमारी इंसान की आंखें सेंसिटिव नहीं है, हमारी आंखें ज्यादा प्यार करती है नीले रंग से, इसलिए हमको स्काई ब्लू दिखाई देता है, ना कि वायलेट या इंडिगो। ठीक है, ब्लू दिखाई देता है ना कि वायलेट या indigo. Will scatter more compared to the red. Therefore, this greater scattering of blue light by the air molecules in all direction make the atmosphere appear blue. ठीक है ना, पूरी अंग्रेजी वैसी ही है जैसे एनसीईआरटी के अंदर दी हुई है, डायग्राम ऐसा जिसके अंदर कोई भी नहीं है, ठीक है ना। एक क्वेश्चन पीवाईक्यू का बड़ा मशहूर क्वेश्चन है और एनसीईआरटी का भी है, ये बार बार आता है। वो कहता है कि स्काई जो है वो डार्क क्यों दिखता है एक एस्ट्रोनॉट को, जो एस्ट्रोनॉट स्पेस में जा रहा है। देखो भाई, एक बात को समझना, अगर एस्ट्रोनॉट रॉकेट में बैठा है, अपनी खिड़की से बाहर देख रहा है ना, और वो स्पेस में जा रहा है, तो ऊपर देखेगा, अगर अब अभी अगर रॉकेट एटमॉस्फेयर के अंदर है तो ऊपर उसको स्काई ब्लू दिखाई देगा, है ना। लेकिन जैसे वो स्काई को चीरना चालू कर देगा, यहां से मान लो वो स्काई को देखेगा तो उसको क्या दिखेगा, ब्लैक दिखेगा। ऐसा क्यों, डार्क क्यों दिख रहा है बेटा? इसलिए दिख रहा है <laughs> क्योंकि ब्लू सोचो क्यों दिख रहा था, ब्लू दिख रहा था क्योंकि एटमॉस्फेयर के पार्टिकल्स थे जो लाइट को क्या कर रहे थे, स्कैटर कर रहे थे, है ना, फैला रहे थे। ब्लैक क्यों दिख रहा है? क्योंकि पार्टिकल ही नहीं है, पार्टिकल ही नहीं है, यही आंसर है इसका, ठीक है ना। It appears black due to, due to absence of atmospheric particles, है ना, atmospheric particles, hence no scattering occurs, तो कोई स्कैटरिंग नहीं होती, hence no scattering, no scattering occurs. जब स्कैटरिंग ही नहीं होगी तो डार्क ही तो अपीयर होगा, है ना। नो स्कैटरिंग अकर्स तो स्काई अपीयर्स डार्क। समझ में आया? अपर लेयर्स के अंदर कम डेंसिटी है पार्टिकल्स की, पार्टिकल संख्या में कम है या पार्टिकल संख्या में नहीं ही है, और ऊपर चले जाओगे तो, तो फिर स्कैटर करेगा कौन? जब स्कैटर करने कोई कोई नहीं है तो फिर दिखेगा क्या? कोई कलर नहीं दिखेगा, ठीक है जी। तो इसी के साथ आपका सीबीएसई 2014 के सिलेबस के हिसाब से हम लोगों ने इस चैप्टर को पूरी तरीके से कंप्लीट कर लिया है, ठीक है ना। इतना ही पार्ट आपके सिलेबस के अंदर है, ठीक है। और हम लोग अब आपसे नेक्स्ट क्लास के अंदर मिलेंगे जहां पर हम लोग पढ़ रहे होंगे इलेक्ट्रिसिटी वाले चैप्टर को, ठीक है ना। आज के लिए केवल इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए take care, tata, bye bye.